अधी बुटे एय बुटे एय कल से तु भू लोक में तपस्या नहीं करेगा यम लोक में करेगा कहा है बे तू तू ने मेरी जिंदगी से खिलवाण किया है एई तू तो गया मेरे हाथों से मरेगा तू मुझे चीट करेगा क्या सब मर्द ऐसे ही होते हैं इसका नाम सिद्धू है और ये है हासनी बच्पन में हुए एक हाथसे की वज़े से ये लड़कियों से नफरत करता है और इसे लड़कों से नफरत है अब इन दोनों के बीच में भी एक कहानी है जिसे जानने के लिए इनके ई-ई-ई कहानी को आ-आ से शुरू करते हैं जिसे बाए लिए अब ही लिए से मार रहे है हुआ चलते है हम लोग यही सोच रहे थे कि तुम्हें बिल्कुल भी शर्म नहीं आती तुम्हें लड़कियों को रुलाने में इस तरह मज़ा आता है क्या लड़कियां कहां पर हैं दिखने ही रही तुम्हारा ये अवतार देखकर कोई तुम्हें लड़कियां कहेगा क्या ये लेटेस्ट फैशन है तुम्हें फैशन के बारे में हमें ट्यूशन नेने की जरुवत नहीं है राशन कार्ड की वायाद फोटो कि तरह तुम्हारे पेस का निए कोई संबंध नहीं है क्यों सबाइप गाई खीज़ के लिए लुकु लूटे कुलू अधे करिक प दको दो डोड़े दोड़े ही ब्यूठी लू लूठी लूठी लू ओड़े मीण देक पूमाआँ कें बोड़े बील्डपलोड दे मीण गलरिंगु माँकें बत दे काज़िंग लोड़े चाठी भीन मीटिंगे जच़ते हसकोईं शकोरीय सकोथे हैपपी गावन्ना में हाट्टिनी अणगत्द मेट्रोपिन किककप प्रूलोथे प्रैकप पाच्च फीलोथे सोलो लाइप सूपर लेन्मियो अभलो दिन्पड़े अली जन्ने उन्टे पूंगी दे पूंगी दे पूंगा उन्टे आईकुलू कोट्ट्थे ये कमेट्ट्थे पड़्ट्थे नी कॉंप्लीमेंट्टे इना वत्थे फेस्टूबुक नी वाट्सआप नी फ्री अप्स डाउनलोड़ जेसी मैं पेसी मुण्चो दे शोपिंगानी लिटाउटानी मापोख मनी अमपीछ यह दे अप्डेक है आरे माग खुर्राले को वोनिलों पाठाँख दें, आपकोलों पाठाँख दें स्टर्ब कर देv का तुन लाइ की को थे अपे हों थे जन जे उन जे गो मिन जे को तो हों थे जे टुन लाइ एंट को को कुछ तुन लाइ की बली तुन थे प्सक्क रजार शचया रखने करेमी दियrän सक रखने करें मあぁ ciao आवी दो आवी दहको आवो आवी दोर मेंस क्रूइएंग नबदाती ञे जबंक पना सुपँगी इ सबसे हो आब समय था आब Bulgaria मेंस क्रमजा आब सक राब मेंस करेंक राब कर दिया भाई तुम तो भूत को कंट्रोल करें चोड़ दे भाई तुझे इस कालोनी में होना चाहिए इस कालोनी में होना चाहिए तुझे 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 रोड समझ के रखा या रन्वे कैसे भगाता है गाड़ी यह तो लेडीज है लेडीज है मेरी तो बच्पन से इनसे दुश्मनी है गाड़ी से नीचे उदर वोट नॉंसेंस इस तुझे तुझे किया और नंजा इस हमें बोल रहे हैं अपनी आगे सिर पे चला रहे हैं तो यह ड्राइविंग के साइज है भी कि नहीं है समझ में आ रहा है कितने लोगों को ठोकने के बाद ऐसा एक्स्पियेंस आया होगा इज़ट से हम सब को सॉरी बोल तुम्हें सॉरी कहूं नो नेवर भाई यह हमसे पंगा लेलिए इसकी हिंवत पर देगा तुक जा पर नहीं बोलेगी है अरे क्या हुआ तुम्हीं से कहा पर चाहरी सबस्क्राइब देखान के आरे क्या अरे क्या हुआ तुम्हीं से कह रहा हूं हां सुना आ रही हूं दादी जोसा एक नंबर बनाया है कितना ठूसेगा आपक्र आशन कर ले दादी रोज शय मैं और मेरे दुस्त बहुत सारे आशन करते हैं पतार जस्या कहां पर पता ही था, शाम होते ही तुम्हारे जनरेशन के सारे लड़के बार में बीयर पिएंगे, सेलफोन और कंपुटर में घुशे रहेंगे, तुम पछीज के नहीं होते हो, लेकिन तुम्हारी कमर जो है बिना काम के कमरा बन जाती है, औफिस के लिए लेट हो रहा है, जल्दी ल भग्वान में भी औरत मर्द का भिद्भाव रखता है पागल हो गया चल आजा खाना खाले बेवकूफ कहीं का मा ऑलिम्पिक्स में अगर डोसे के प्रतियोगीत रखी जाए तो तो तुम्हें गोल्ड मेडल तो पक्का मिलेगा जब तुम्हारे हाथ का डोसा खाता हूं न त जये माहेश्मती जये सिवगामी अब भी शुरू नहीं होई जये कटपा इसकी तो हट जब तक तेरा पाउं इस पे ना पड़े ये शुरू ही नहीं होती तो सुबस्बा क्यू गंदगी फैला रहा है अपनोती कहीं का क्या रहे सिद्धू वो खटारा गाड़ी से रोस जाहिए यू तुझे तो ड्राइविंक आती नहीं हो जशे आपको पड़ी द्राइविंग आती है सुबास्पाभ भास की तरा रोज दो थे रहते हैं एंगे पिछे पस हां सही महीने में एक बार चल ज़ जाए काफी है अपी तो कार के बारे हैं वह पाट कर रही hon किरेma घ द्राइविंग तो आती नहीं पर लाइसेंस चाहिए अंदर चत तुझे बताता हूं कि मुझे चलाना आता है कि नहीं चलो इंकोड़ड़ बाइबादा एच्टी डाट काम गुड़ मॉनिंग ओल उफ यू हमारे एंके जी की बेटी बचपन में यूएस जाके वहीं पर हायर स्टडीज पूरी करके हाल ही में इंडिया वापस आई है हमारे एंके जी की हेल्थ कंडिशन ठीक नहीं है इसलिए कंपनी की नई सीओ की तौर पर हासनी जी को उन्होंने अ आगे है अगे है अगे है अगे काम से अगे है यह हमारी CEO है वेलकम मैं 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 प्लेशर थांक्स एर्यवन इडिया सपॉर्ट तो में का सिंबाइस टेक्नोलोजी इस अनुमर वान इंसाओ इंडिया I wish you all the best and good luck you and you just get out Raoji yes ma'am इंके अकांट सेटल कर दीजिए okay ma'am oh my god oh my god so team no more wasting time let's get back to work right now okay आपके पिता जी के सबसे पसंदी नहीं प्लाइब श्रिवेंज लेने का टाइम इतना जल्दी आ जाएका मैंने सोचा नहीं था अभी बताती हूं राओजी जी मैं ब्रिंग देम तो माइचेंबर हमें जॉब से निकालने की बजाए परसनल चेंबर में क्यों बुलाया यार कई स्पेशल पनिश्मेंट तो नहीं देने वाली है हमको अबे डर मद दे बेवकुफ एक बात केनी थी राओजी मैंने ओफिस में आते ही एक चीज़ नोटिस की है हमारे इस ओफिस में एक भी एम्प्लोई को ड्रेस सेंस नहीं है मैंडस नहीं है आई वोट यूनिफॉर्म फर एवर्वीवाँ कल से कोई भी अगर यूनिफॉर्म में नहीं आया या ओन टाइम नहीं आया यू काईस विल बी आउट डव गे आउट आई सेट गे आउट बड़े बड़े निवाले खिला रहा हूं तुझे आप अपने आपको समझते क्या है आपको लगते है कि मैं मर गया हूँ उससे CEO बना करके मेरी पूरी इज़त होतार दी आपने कैसी बातें कर रहा है तू उसे नहीं जानता वो बहुत पड़ी लिखी है आँ सुन लिया मैंने आप कहते जा रहा है और मैं सुनता जा रहा हूँ पढ़ाई करने के लिए आपने उसे फॉरें बेज दिया अब वो मेरे उपर ही ओर्डर चला रही है देख लो आ गई महारानी ओ माई क्यूटी देखिए उस पप्पी से भी कम वैल्यू है मेरी इस घर में हम क्या कहेंगे इस बारे में है अंदर जाओ जाओ अंदर जाओ देटी मैं दादाजी के पास से रहूँगी तू भी उसी के तरह बन जाएगी चल जाड़ी दादाजी क्यों भई जो साथी बोल रहा था सही है क्या तुने अपने बॉस के साथ जगड़ा किया नहीं यार हमारे जगड़ा करने के बाद वो बॉस बन गई बात तो एक है शौक तो लगेगा लेकिन हमें नहीं उसको लगेगा सब को शराब पिने के बाद चड़ती है और इसे दे को जूस पिने के बाद ही चड़ गई अरे वो हमारी बॉस है यार बॉस होगी तेरी इतनी सी जिंदगी है उसमें भी एक लड़की को बॉस कह के पुकारूं क्या उससे अच्छा तो नौकरी छोड़ देना बैतर है क्या बुलता है बेल्कुल साही बोला भाई यूनिफॉर्म भूल इसलिए नहीं रखा गया कि उसे अमारे ड्रेस पसंद नहीं आए बलके हम पसंद नहीं आए यूनिफॉर्म बडा आया यूनिफॉर्म पैनने वाला या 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 यू डोली राव जी बोल यू राव जी दरनेसल मैम आपसे कुछ बात करने थी इसलिए आया है ओके किस बार में वो मैडम तुम्हें जरा भी मैनेस नहीं है क्या सॉरी मैडम राव जी आप दो नहीं की बात करने आये हैं जी हां मैम तो फिर तुम निकलो मैडम वोकल आई सेट आउट जाओ न बाहर जाओ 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 मैम ओ सिद्धू का प्लान है ये सारे हिल स्टेशन्स है ना जी हां ओके हां प्लेस मैंने साइट करूंगी उनके लिए सिर्प्राइज है ऐसा थे लिगा अच्छा प्लान मैम अच्छा सुझे आपको भी आना पड़ेगा मैम आपके सोच के बताते हैं जी जी बढ़िया बहु मालिक हे डाड आओ बेटी आरती ले लो डाड आपको पता है ना आई डून बिलीव इन गौड ऐसा नहीं कहते बेटा क्यों भगवान को गुस्सा आजाएगा क्या डाड एक बात पूछती हूं बताएंगे अगर भगवान होता तो बच्पन में ही मेरी माँ मुझसे दूर क्यों चली जाती डाड भगवान भगवान कुछ भी नहीं होता और मुझे यकिन दिलाने की कोशिच मत कीजिए ओके बाई डाड ड्राइवर जी आता हो मेडम अरे यार एक कांड हो गया भाई क्या हो क्यों इतना टेंशन में हो सब रख लिया यार लेकिन एक चीज बूल गया भाई अरे यार अंडर वियर बूल गया अरे यार तो भी क्या अंडर वियर के लिए टेंशन ले रहा है चार दिन का टू रहे या, अरे मेरे भाई, पता है मैंने एक अंडरवियर चार दिन से पहन करा, यह की होई है, यह कैसे बैं, अरे यार, बड़ा सिम्पल है, सुन आ, कैसी बातिक कर रहा है, यह देखो, यह है मेरी अंडरवियर, डे वन के लिए, अब उल्टा, डे टू के ल लो मना ली जाएंगे थंडी लगरी मतलब उटी आ गया गया तुमारी बक्वास बन करो जब से बस में चड़े हो देख रहा हूं उटी कोड़ाई कना आला इसा करेके चिलाते जा रहे हो आभी हम लोग किदर जा रहे हैं पता है लाम बसिंग जा रहे है जाम तक वापस आ जा हूंगा मेरी बातें ऐसी होती है तुम्हें चुबने लाएक ही रहती है भूक हम पाने पर एक शहर सुधर सकता है और तुम आउरतों की वज़े से घायल हुए आदमी की जिंदगी कभी नहीं सुधर सकती है हम कुछ नहीं बोल रहे है तो तुम कुछ भी बोलोगी क्या एर पाॉस करना अच्छा है स्टाइल करना है स्टाइल करना है याँ स्टाइल करना है राजी, सिद्धू को यह मुलाईए अभी बिलाता हूँ, सिद्धू, सिद्धू इदरा कहां से आ गई यार अभी सिद्धू, पकड में आ गया मुझे सॉरी कहने को कह रहा था अब देख सब के सामने कैसे सॉरी कहलवाते हूँ मेरी गलती नहीं है मेरी अब इजट से इन सबको सॉरी कहोँ मैं नहीं बोलूँगा सॉरी कहोगे या अभी चॉप से रिजाइन करोगे अरे सिद्धू, क्या करे हो तुम बोल दो सॉरी, बोल दो ना सी इस बार मुझे भी नहीं सॉनाए दिया सॉरी, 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 सॉरी अगर यह हरता दोबारा किना, तो सॉरी से माफी नहीं मिलेगी माइनड इट मैठम, यह लड़कियों से नफरत करता है कहीं है צा तो नहीं मैठम, शहर दो इस लड़के पसंद है अच्छा किया ए बहां चाहर मजद शिंगाया है शिदू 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 सुन ये अधि चित बोलो शिदू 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 अधि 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 तुम सारी औरत जूटी हो, मतकार हो, आलसी हो, फेवफा हो, घमंडी हो, सब किसब धोके बास हो इस औरत जातें जनमी क्यों लिया पता नहीं, लगता है मर्जाती का नाश करने के लिए पैदा हुई है, धोका देने वाली, गतार ये वेर्ट की बातें करना बन करो कौन है बै, अच्छा खासा फ्लो जा रहा था, बीच में डिस्टब किया, नहीं रोकूँगा, नहीं रोकूँगा खुद को मैं, अगर सुन नहीं सकते तो कान बन करो, वैसे तुम कौन हो तो मुझे रोकने वाले एक स्त्री से जन्म लेकर उसी स्त्री के बारे में आपत्ती जमक बातें करते हो, स्त्री का मतलब तुमें पता भी है, वो इस स्रिष्टी को रचने वाली आदिशक्ती है रुख जाओ रुख जाओ, मैं ये सब नहीं सुन सकता, औरत इस रिष्टी की रचना करने वाली नहीं, विनाश करने वाली है, उसकी महानता नहीं जानते, उसकी शक्ती को नहीं समझते, इसलिए अज्ञानता की बात ही करते हो देखो, औरतों के बारे में मुझे इतना ग्यान देने की जरूरत नहीं है, वैसे ये आपका सारा सेटप क्या है, ये गेटप किसलिए, तुम कहीं किसी ड्रामा कंपनी से भाग कर तो नहीं आये हो, इस जंगल में मूँ छुपा कर, एक कोने में दुखी बैठे रहने का मतलब या तो लवर भाग गई होगी, या फिर बीवी भाग गई होगी जो प्रहमूर्ख, मेरा अपमान करता है, तू बातों से नहीं समझेगा ये क्या, मंत्रो चार, रोज टीवी चनल आउन करने पर, तुम्हारी तरह धोके बास साधु ही दिखते हैं, तुम्हारे मंत्र किसी भी काम के नहीं है ये क्या, शाब्दे दिया क्या, डॉगी या फिर कैट बन जाओंगा जाकर अपना काम करो बाई, मंत्रो चार मेरे पास दुबारा आएगा, उस दिन का मुझे इंतजार रहेगा मैं और तुम्हें ढूंटे वए यहां आऊंगा, तो फिर वेट करो तु आएगा इसकी निजर, उसकी निजर, ओफिस वालों की निजर, सबकी निजर उतर जाए, थू थू अरे ओ, खाना खाए बिना सोना मत, ठेक है यह क्या, छोड़ो जान दो, मुझे सर दर्द देने के लिए, सिर्फ यह बहुसी ऐसा सुचा था, बीच में यह बुठा भी आ गया, सोने के बाद सुभा सर ठीक हो जाएगा झाले खाएगा थड़ो ऑबाएगा थड़ो जाएगा सुभा सुभा ब्लैक कैट पता नहीं आप क्या पनोती लगीगी सुभा ब्लैक कैट का दर्शन और अभी इनका दर्शन पापा आपको कितनी बार बोला है मेरा बातरूम इस्तेमाल मत कीजिए अरे तो मैं क्या करूँ नीचे तेरी बेन ने हाउस फूल का बोर्ड लगा दिया है क्या है इस बातरूम में पिखले हुए साबून और टूटे हुए मक्यलावाद चल जा आप ही ने तो सिखा था ना कि कोई भी चीज पूरी तरह इस्तेमाल करो और एक मैंना इस्तेमाल कर लेता हूँ वालिव है इसकी तरह खाते रहता है सुनो मेरा टिफिन तयार है ना हाँ तयार है मा मेरा लंच बाक्स रेडी है ना इस सबको अजनसी रहती है सबको ओडर करना है कोई मदद करने के लिए नहीं आएगा इससे देखो अगर ये शाधी कर ले तो इसकी चुबीवी होगी कम से कम वो तो मेरी मदद करेगी लेकिन शाधी की बात करते ये भड़क जाता है मा कितनी बार बताना पड़ते गा हर बार आफिस जाने से पहले शाधी की बात मनत किया करो हां अरे अब मैंने क्या कहा तुससे बात मत करो हर रोज शादी की बात या लड़की की बात चला अज़ा कि सारे भाई अपनी बहन को कॉलेज तक ड्रॉप करते हैं मगर इसमें आज तक मतसे एक बार नहीं पूछा शेह देखो सारे भाई अपनी बहन को इसलिए ड्रॉप करते हैं ताकि वो दूसरी लड़कियों पर लाइन मारे मेरा ऐसा कोई चांस नहीं है मुझे लड़कियों से नफरत है पैदल चली जाओ ड्रॉप करूँगा इससे मैंने तो कुछ बोला ही नहीं उसे पता कैसे चला कल के बाद तो इसका घमन चूर चूर हो गया होगा क्यों तुम लड़कियों पर घुसा करते हो दिखने में तुम बहुत हैंसम हो तुमारा प्रॉब्लम क्या है तुम्ही मेरी प्रॉब्लम हो इससे केसे सुनाई दिया जगा दो हाया बला ही ओ सिद्धू तुम्हें जब भी देखती हूँ तो मैं तुम्हारी दीवारी हो जाती हूँ तुम लड़कियों से नफ्रत करते हो इसलिए कंटर करने वलना तो कब कब पता नहीं क्या कर चुकी होती पर इनकी बातें सुना ही दे रही है मुझे आज हो क्या गया है सौरी कह देने से तुम्हें छोड़ दूगी सोच रहे हो तुम्हें इस ओफिस से पर्मनन्टली भेजने का प्लान कर रही हूँ मैं क्या हो गया है मुझे कुछ समझ में यह नहीं आ रहा है शादी की बात करने से डरने वाली मा आज शादी की बात करने लग गई देखा जाए तो बॉस में भी मुझे ही टार्गिट किया अच्छा तो बुढ़े यह सब तेरा किया कराया है लड़कियों से मुझे नफरत है उनके पास दिल नहीं होता है ऐसा बोला था अब उनके मन की बातें सुनने का श्राप मुझे दे दिया मेरे बारे में तुम्हें ठीक से पता नहीं है बुढ़े तुने मुझे यह जो श्राप दिया है इसको वर्दान में कैसे बदलूँगा मुझे अच्छे से पता है देखते रहना सत्य है सुनो सिदू तुम्हें एनके जी अजन्ट भुला रहे हैं क्यों बुलाया होगा क्या हुआ आप इतनी टेंशन में क्यों है धर्मा ग्रुप्स ने हमारे सारे पार्टनर्स को हाई परसेंटेज ओफर देखर घलत तरीके से अपनी तरफ खींच लिया है बेटी अपने पार्टनर्स के बिना हमारे प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना बहुत ही मुश्किल है अगर ऐसे ही रहा तो बहुत ही जल्द अपनी कंपणी को बंद करना पड़ेगा मैं कह रहा था है कि इसे CEO नहीं बनाना चाहिए अब आप देख रहा ना अखर क्या हो रहा है मुझपे छोड़ दीजे मैं समाल दोंगा इन सालों में जो तुमने किया वो काफी नहीं है अगर तुमने अच्छी तरह ध्यान दिया होता तो आज कंपणी की हालत ऐसी नहीं होती डाड डॉंट वारी पार्टनर्स को कंविंस करके सारे प्रोजेक्ट कंप्लीट करने की जिम्मेदारी मेरी होगी ठ्रस्ट मी राव जी आप और सिद्धू इसकी मदद करेंगे मुझे किसी की मदद की कोई ज़रत नहीं है हमारे पार्टनर्स को सिद्धू बहुत अच्छी तरह से जानता है बेटी उसकी मदद तुम्हारे काम आईगी बात वो नहीं है मैडम को पसंद नहीं है तो रहने दीजिए सर बेटी मेरी बात मान जा बेटी मैं और इसकी मदद लूँ आपको भी न एक बाहर के आदमी पर भरोसा है लेकिन अपने बेटी पर भरोसा नहीं है आपको मालिक परिशान मत होईए आप देखना वो सुधर जाएंगी उसके सुधरने की उमीद अब बिल्कुल नहीं है पिता जी कैसे है बेटा जब कमपनी ब्रॉब्लम में है तो वो कैसे ठीक हो सकते हैं सही बात है मुझे ये बहुत बुरा लग रहा है पिता जी चल नहीं पा रहे है तो बहला कमपनी कैसे चलाएंगे देखिए किबी जी आप जब तकली में थे तो जिस कमपनी ने आपको सपोर्ट किया उसके बुरी वक्त में आप उसे छोड़ देगे क्या ही इंसानित कहला ही तो मैं क्या करो बताईए अब उस धर्मा ने मुझे अच्छा प्रसेंटर्ज आफर किया तो मैंने प्रॉमिस कर दिया पता नहीं कितने लोगों को करेगा प्रॉमिस मुझे थ्री बेड्रूम फ्लैट का प्रॉमिस किया था काम वाली को 10 तोला सोना देने का प्रॉमिस किया था प्रॉमिस कभी पूरी करे ना करे लेकिन या आदत कभी न जाएगी जारी को आपसे बहुत ज्यादा उमीदे है प्लीज आप उन्हें अपसेट मत कीजी कांकि अब इसमें अपसेट की कौन सी वात है सबका अपना स्वार्थ होता है प्लीज आंकिल मेरी बात अब प्रोफेशनल मेंटर काफी हो चुका है अगर कुछ पर्सनल मेंटर हो तो मुझे बताओ सुन लोंगा नहीं तो जा सकते हैं अंकिल केवीजी प्लीज एक वाड तो देखिए अपना काम पर चलो है मैं आपना काम करो चलो है मैं आपना काम की बात नहीं है सर मेरे पास एक मर्स सूपर इंटरस्टिंग परसनल मैंटर है क्या बोलो मैं बताता हूं लिग लेकिन आप बेचैन मत होना इंशर मत लो मेरा दिल बहुत ही मजबूत है दूसरे के परसनल मैंटर से बला मुझे क्यों बेचैनी होगी है सर आपके पीए को ट्रिपल बैडरूम फ्लैक काम वाली को दस तोला सुना यह जो आपने उनसे प्रॉमिस किया हुआ है उनके साल ज में बहुत इंट्रेस्ट इसलिए मैंने पता किया हमारे प्रोफेशनल मैंटर को अगर आप शेयर नहीं करेंगे तो आपके परसनल मैंटर को आपकी फैमिली के साथ शेयर करना पड़ेगा अब भाबी जी हमारे ऑफिस का अदमी है अच्छा लगा है आज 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 मत उचाड़िये सर प्लीज बेटी जब तक मेरी सांस रहेगी तुमारे पिता जी का साथ दोंगा ऐसे क्यों देख रही हो बेटी इतनी जल्दी चेंज हो गया इसलिए इस लड़के तो मुझे एक दब इंप्रेस कर दिया है इसलिए मैंने प्रामिस किया अब अब आपस नहीं आओगे ना आप इाओगे ना पहला विकेट घर इन जदू किसीन देखा तो नहीं हो पाएगा नहीं पाएगा अगर आप ऐसे कहेंगे आँश तो कामपनी की पोजिशन का क्या होगा तरह सोचे मेरे लिए मेरी पोजिशन इंपॉटेंट है आउट, बस आप दो मिनिट बाहर इंतजार किजिए, मैं ये matter solve करता हूँ, लीज, चलिए लेटी, बाहर इंतजार करते है, क्या है, दादागिरी है क्या, अरे लेटा, मैंने शुरुआती वहीं से की थी बेटा, सर, बस मुझे दो मिनिट बात करनी है आपसे, बस टो मिनिट, जोर दो उसे, उसे सिर्फ दो मिनिट चाहिए न, तो जाओ, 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 एक बार अपनी वाइफ को बुला सकते हैं सर, अरे धर्मा कंपरी में इंवेस्ट करने के लिए उसी ने तो कहा था, उससे तुम क्या बात करोगे, हाँ, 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 आँ, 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 ये लड़का तुमसे बात करने के लिए बेचैन है, कर लो बात भाई, आँ, क्या बात करनी है, सीक्रेट्स, सीक्रेट्स किस की आप ही के मेडम मेरी? अभी डी म Bonitization के वकồi वो सौ करोर ब्लैक मनी को वाइट करने वाली बात इसे पता होगी क्या डी मोनिटाइजेशन के वक आपने सौ करोर को वाहट किया था बाप्रे वो MLA वीर भद्र के बेनाम आदमी हम ही है ये मेटल लीक हो गया क्या मेले वीर भद्र जी के बेनाम संपत्ति के मालिक आपनी है ना मतलब बैंक लॉकर में छुपाया हुए 40 किलो के सोने के बारे में भी बैंक के लॉकर में 40 किलो चुपाया गया सो नहीं थोड़ी से चोड़ो चोड़ो बाहर जाओ यह साहब है यह सिद्धार्ट साहब है अरे तुम जो बोलोगी वह मैं करूँ रहा है चलता हूँ बैटी, चलता हूँ बेटी, बाद में मिलते हैं, इसे किया गपाता चली था? वैसे तमने उसे क्या कहा, कैसे कंवेश किया उसे? वाट ने, शिद्धु ने एक बार जो कह दिया, वह सौ बार कह देने के बराबर होता है, दूसरा भी कहे। वाँ पाजाँ वाँ वाँ मा जल्दी से टिफिन देदो आफिस के लेट हो रहा है वैसे आज स्पेशल क्या है इडली बनाईए बिटा कैसा इंसान है ये मेरी बहू से कितना काम करवाता है उसने खाना खाया या नहीं ये तो कभी पूछता भी नहीं हे भगवान ये क्या मेहनद करने के लिए ही पैदा हुई है इसकी तबियत भी ठीक नहीं है मैं तो मदद करना चाहते हैं पर क्या करूँ मा तुमने खाना खाया तुम बैठो अरे मैं कहा रहा हूँ ना बैठो बैठो मा अब मैं तुम्हें खिलाओंगा और वो भी अपने हाथों से क्यों बैठा ये हिसास तुझे पहली बार हुआ कि मुझसे पूछे मा पहले तुम खाओ मा आ करूँ पानी प्यो बस बैठा तेरे प्यार से ही मेरा पेट भर गया खा ले नहीं बैठा तुम खा ले ले मेरा तुम खाओ न Pak ये क्या है सावित्री अपने बेठे को अपने हाथों से खेला रही हो और मुझे प्लेट में दे रही हो शादी के 3 साल तक तो तो सिव तुम्हारे बारे में ही सोचा कभी अपने बच्चों के बारे में सुचा ही नहीं फिर्ण के साई बाबा ले गए उसके बाद तिरूपती बाला जी के दर्शन करा दिये ऐसा रहेगा तो कैसे चलेगा पापा तेरे मा को खुशी से नहीं रखा रहा हूं क्या पापा खुशी से रखना मतलब जरूरतें पूरी करना नहीं, इच्छाएं पूरी करना होता है रख लीजिए दस हजार रूपे, पर किसलिए मेरी तरफ से तुहफा पापा, ले जाईए, मा को बाहर ले जाईए, पूरी दुनिया दिखाईए उसके बाद देखना, प्लेट में होने वाला दोसा आपके मूँ तक कैसे पहुँचेगा सावित्री, सावित्री हो पापा, हुरतों को सप्राइज बहुत पसंद है ये सही है रोज रोज उन इडियट्स का टॉर्चर बढ़ता जा रहा है कम से कम आज मेरा भाई मुझे ड्रॉप कर देता तो, कितना अच्छे है मिनु रुक, चल कॉलेज में ड्रॉप कर देता हूं क्यों ऐसे अचानक बैट ना आज भाईया को क्या हो गया वेडो, सापने देख अपनी छोरी आरही है भाई है, भाई इसी तरफ आ रहा है भाई ही हूं भाई क्या रहे शाने, हीरो गिरी दिखाएगा तो नहीं भाई, तो पर यहाँ पर क्यों आया रहे ब्रदर्स, वो मेरी एक लौती भेहन है रोज इसी रूट से कॉलेज जाती है डेली तुम लोग ऐसे कमेंट्स करोगे तो पैचारी कॉलेज जाने से डरेगी न मेरी दादी को इसे डॉक्टर या इंजिनियर बनते देखना है यही उसकी आखरी इच्छा है मेरे माता-पिता की इच्छा है कि अगर यह अच्छे से पढ़ेगी तो इसे अच्छा जीवन साथ ही मिलेगा मेरी इच्छा है कि बहन को अच्छे से पढ़वा कर कोई अच्छी नौकरी करवा के और शादी करके विदा करूँगा तो आगे की जिंदेगी में मेरी आत्मा को सुकून मिलेगा इतने सपने और इतनी इच्छा है तुम्हारी कारन डिस्टब होना, ये सही नहीं है ये नहीं सुधरेंगे रोज आकर मेरी बहन को मत सताओ, प्लीज हम सताएंगे, तिरे को जो कर नैक कर ले, हम यहीं पर ही रहेंगे, जब तेरा दिल करे, देखने को आ जाना देखने तक क्यों जाना है भाई, हम ही कॉलेज जाने के लिए कोई रास्ता ढूंड लेंगे, चलता हूँ, बाई प्रिदेश, हे मीनू, हे मीनू, चलो बैठ जा, बड़े हीरो की तरह अपनी गाली रोके थे, मुझे लगा था कि उनको डाठेंगे, लेकिन बेशर्मों की तर जड़ा किया, तो कल वो दुश्मनी निकालने के लिए तुम्हारे साथ कुछ उल्टा सिधा करेंगे, तो मैं सहे नहीं पाऊँगा, सॉरी भाईया, मैंने आपको गलत समझा, चला, पीछे बैठ जा, पहले अपने आसू पोच, गूड इवनिंग लेडिज एंड जेंटलम सारी मेहनत सिध्धू ने की और क्रडिट मैं लेलू, ये ठीक नहीं होगा, ये बाद टारी को बताने ही होगी, आप सब भी खुशी से भूले नहीं समाएंगे आपके डिजिजन सही होते हैं सर, पाटनर्स की बात करें तो हासिनी जिने उन्हें जो कन्विन्स किया था वो बहुत ही बढ़िया था सर, ऑफिस में इन्हें देखता हूँ तो ऐसा लगता है कि मैं आपको देख रहा हूँ इवार राइट सिद्धू, आइम वेरी हैपी बेटा, सिद्धू, क्या कर रहे तू, इधरा, इधरा राउ जी, ये कैसा अन्या हो रहा है से दू, मैंने सारी तुम ने की, लेकिन वो समझ रहे कि ये सब उनकी बेटी ने किया है, और तुम उसका समर्थल भी कर रहे हो, ये क्या है भाई, ये तो टूमच हो गया, देखो, आपने टेलन प्रूव करने के ऐसे मौके को छोड़न चली एक पेग लगाते हैं, शर्माइए मत आईए Hi Dad, Good Morning Hi Baby, Good Morning Sir Sir, हमारा प्लान उल्टा पड़ गया है Aray, हुआ क्या बोलो भी NK गुरुपालों ने अपने पार्टनर्स वापस ले ली है, Sir Oh No उन लोगों ने हमारे पार्टनर्स को भी अपनी तरफ कर लिया हम कंपरी की सक्सेस पार्टी प्लान करना चाहते थे और यह क्या शॉकिंग यूज है कौन है वो, जो धर्मा सपंगा ले रहा है यही है, Sir, सिद्धू नाम है हाँ, देख लूँगा मैसे रिलाक्स, डैट, लेट मी हांडल दिस कहाँ है तू हलो, हलो, सिद्धू हाँ, कौन, मैं हूँ, मैं हूँ, सिद्धू मैं हूँ, मतलब, मैं, हासिनी मेडम, आप, आप ने कैसे कॉल कर लिया पहली बार है न, मैडम, इसलिए एक्सपेक्ट नहीं किया था संडी है न, क्या कर रहे हो तू आज क्या तुमसे मिलना पॉसिबल हो पाएगा क्यों नहीं पॉसिबल होगा, मैं आप बस और्डर कीजिए, पल भर में आपके सामने हाजिर हो जाऊंगा उसकी कोई ज़र्यत नहीं है, मैं खुदी आ रही हो पांच मिनिट में क्यों पे बड़ा मटक रहा है तू, फोन पे कौन था बॉस बॉस मुझे पिक अप करने के लिए आ रही है पांच मिनिट में मैं रेडी होके आता हूँ इस खटाले स्कुटर को पिक अप करने के लिए जैगुवार यह बोल रहा है बात करता है ये भी अब यार हाई मैडम क्या दिन आ गया है सिद्धू अब जैगुवार कार में बैठेगा वह भी वसकार में बैठ रहा है अभी से शादी के मंदप मर बिठा मर जाएगा टेंशन से लगता है पहली बार इतनी बड़ी काडी में बैठ रहा है हाँ मैडम फॉर्स्ट आइम ही है हेई मैं अई सोच रही थी आपसोच नहीं रही है फिर भी फॉर्स टाइम यह है वाउ जाध मैं वो फ्लावर स्थे आपने लिली फ्लावर स्लेगते है मुझे बहुत पसंद है ओ रेली मुझे भी वो फ्लार कें वूर्स बहुत पसंद है इस मुझे भी टेस्ट सिद्धू जोज माइकल, I really miss you ये जोज माइकल का सौंग है ना, मुझे बहुत पसंद है हे सिद्धू, तुम्हे भी जोज माइकल पसंद है? मैं तो इसके पीछे पागल हूँ, बच्पन में मैं खाने का निवाला चान को देखकर नहीं खाता था जोज माइकल सौंग सुनने के बाद ही खाता था, मेरे माँ कह दी थी हम दोनों की पसंद कित्ती मिलती चूलती है ना, सिद्धू और तो और हमारे ड्रेस कलर्स भी, how sweet, isn't it? रहने दो मैम, हाँ बहुत ही अमीर हो, और मैं बहुत गरीब, हमारी पसंद आपस में कैसे मिल सकती है पसंद नापसंद से इसका कोई लिला देना नहीं है सिद्धू, ये तो individual पर depend करता है, या अमीर गरीब, क्या सिद्धू तुम भी ना? हेई, sit down क्या होट करेंगे तु अच्छा होगा, हम्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म्म अपने मन में मैं जो भी सोचते हूं, तुम भी बिल्कुल वही सोचते हूं इसा कुछ नहीं है, कभी-कभी कुछ बातें मिल जाती है मैडम कुछ नहीं, सब कुछ, मेरे मन को तुम किताब की तरह बढ़ रहे हो I'm really excited, you know आपको इस तरह खुश देखकर, मुझे भी बहुत खुशी हो रही है आपकी खुशी को मैं भी शेयर कर सकती हूं, क्या आप धर्मा जी की बेटी साशा हैं, ना यस, sorry to disturb you, मैं तुमारे लिए ही यहाई, मुझे तुमसे पांच मिनिट परसनल बात करनी है सिथो के साथ परसनल बात मेरे सामनी सिथो को डच कर रही है हमारी कंपनी का जी एन तुम्हें बनना है यह मेरा फैसला है, यह मेरा कार्ड है नो, नो, टोंट टेक ताट कार्ड से दू, प्लीज शाम तक सोचने के बाद, हाँ कह देना, ओके? Encoded by Bada HD.com हलो मेडाम, यह सिध्धू ओफर्स और डिसकाउंट्स पर फिसनले वालों में से नहीं है मेरे ओफर्स को रिचेक्ट कर रहे हो? जाओ यहां से, देख लो से आफर्स बहुत देखें है नीतो नेरे दीडे आई पूयारे मी एड़ुकुकी अनुगा गदली गदल लएने धूराले दाठाले नीतो उचेरे बंधाने कुराने नीलामारे अरे अरे प्रतिकना मेरी से नीतो प्रपांचमे जुन में जने नीतो तुम तोली सारी कंदेला मुँखिन्दे त्रेने एकान पेंचान यूँगा की रूप उएनो फेरा नीतो मेरी नीडे आइको है आले नी अणुगो की अनुगा कदली कंदूला ये ने देवडा, विड़ु पेल्डिकलागो उप्पकोडू कनीसों यहाम्माय प्रेमलोणैना पड़ेला चूड़ स्वामी पेरी चावों नुफ्पे उन्ने पलिकाने नालो नेने कला मटले कली गेरूने ने दुरस्तेने ये दुरूं तुल्माओ, सरची समाव स्वार्णैने मी तम्नी प्रेमलोण पड़े पहुआँ आँ ने बंटे ने ने समर मने दे ने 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 नूस अगवे आई पूल्या सरसरी प्राणों आमारे नी नफे स्मासे ने माटने करिपेश सोन्नाने में विशंवंगों ने ने नूस अगवे ने नोचन तानी दो तेरी पेश सोन्नाने दिडियामता ने ने प्रेयन दो आनी दो पड़ मुलुली नी पाश प्रेमें कदा पेदा बोल पैना मरी यला यला पलिकी रंटुमो नम दाने चुस्तुम्माले नाउचु पेने तोमे मन तुम्दुम्दू नीथा अमेले नीडे याई पोयाने मी यळगोगी अनुग दलली कमलला येन मे दूराले लाटाली मीतुचे गंदाले कोडाली निलामारे अरे अरे प्रतिकना मेरी सेनी तो प्रपंच में जन्में जनेनी तो ओ थोड़ी सारी गुंड़न ओ गिंदे प्रेमें गण पिंचनू हके दूपने मंफेरा स्ब微 проблем shocks क वी फ्रपंच में जने मंफेरा नहीं के दो मैंने जने हग भिंचनू का मैं अ हुआओज नहीं क हुआए जाला मैडम, मैडम, उड़िया मैडम, समल के, अरे बेटा, इनको क्या हो गया, कुछ नहीं हुआ, पार्टी में दो गलाज ज्यादा पी लिए, मैडम का रूम कहा है, आईए, दिखाता हूँ, बेटा, आज के जबाने में आप जैसे लोग भी है, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा है, वैसे सर तो सो गया है, आप अं अंदर आईए, मेम सहाब का बेडरूम उपर है, आउ बेटा, अंदर आओ, इसे मुझे दे दो, सिदू, टोंट लीव मे, सिर्फ तम्हारी वज़े से मैं के नहीं दुनिया देख पा रही हूँ, I really like you, मुझे भी, आप बहुत पसंदे मेडम, बेटा, आज कल आप ज़े से इंसान भी होते हैं, अरे भाई, मुझे जाने दो, अब चलो, वो सो रही है, चलो, बेटा, बेटा, मैडम तो खाली पेट सो रही है, वो बीच में उट सती है, कुछ खाने का इंतिजाम करके रखो, बेटा, आज कल आप ज़े से इंसान भी होते हैं, क्यों सता रहे हो मुझे, तारीफों से भी जान निकल सकती है, यह मैं पहली बार देख रहा हूँ, चलता हूँ, बेटा, आज के समाले में आप ज़े से इंसान होते हैं, पुछी विश्वास नहीं हो रहा, बेटा, तो मैटर घर तक पहुच गया है, देखता हूँ, हलका हो गया, जब देखो धोता ही रहता है, अपना हाथ धोले बेटा नहीं है, यार हाथ धोले, वाओ, नाइस पोस्टर, हालो, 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 ह क्यों बें टौलेट में आके शुखन लिया बस हो गया क्या हम नहीं दोना होता है क्या अब पानी वेस्ट करना खॉय को गहीं अगर तेनी तरह सब सोचें कि हाथ जोने से पानी वेस्ट होता है तो क्या होगा पता है तुझे तवादत है ना हाथ धो रहे कि नहां रहे है अरे हाथ तो हाथ तो थो दे भाई कुछ भी गंदा नहीं है मेरे हाथ में के अरे हाथ तो हाथ वाद जो थो खाई है आर नहीं हाद ऑन्य भी नहीं हाद रहां हाद तो छो दित्ते हाद पक्षब धन्य हाद दे भाद बाद हाद अ आपने जब तक सबक नहीं मिलता ना तब तक बास समझ में नहीं आती है अब ये टॉलेट के बाद सिर्फ हाथ नहीं दूएगा बलकि नहां भी लेगा बहुत बनता था मैंने कहा था ना कूल शांत हो जाओ मेरी बास सुना कर भाई चल जाबे सब तेरी ही गल्ति है अबेस लेक यहां से अब कर रहा है था यहां 95 आपरे सिदू अरे वा से जिया को साफ Schnee consumers तूमारा सीट नमबर कौन सा है सेट नबर 2324 हमारा भी 23 2टी 4 है अब थी कैसे हो सकता है ऐसे कि अच्छो कि यह त्राइब करो गर्फेंड क्या मिली अपने दोस्तों को ही भूल गया यह दोस्तों की कदर नहीं ऐसे क्या रहा है हम कल तू भी आई से करेंगा चल दो टीकर ले का राते इसकी तो ऐसा लग रहा है कि फिल्म देखने नहीं टौलेट करने आया यार अच्छी फिर्ण के साथ चो फिल्म देखने पूर रही है बोर हो रही हूँ, किमना कंजूर से है, यह क्या हो रहा है, अब कुछ तो हना ही नहीं था, इसने सबर्दस्ति के इसलिए मैं आ गई, अरे सित्व, ठीटर तक पहुचने वाले तुम्हारे प्यार को, ब्रेक अप तक कैसे ले जाती हूँ, देख लेना, अलहां से नहीं, मैं थोड़ा बाहर जाके आता हूँ, गुरु जी, फर्स टाइम तुम्हारा वर्दान मुझे शराब की तरह लग रहा है, जहाओ पर भी जाता हूँ, वाइफ़ाइ फोजी नेटवर्क की तरह, यह टॉर्चर क्या है सब, गुरु जी, रोमेंस करने के लिए तुम्हारे बॉस के बदले मैं कामा सकती हूँ, क्यों, तुम्हारी रोमेंटिक लव स्टोरी, रेस्टोरन, पब और थेडर तक ही सिमित है, या बेटरूम तक भी पहुँच गई है, उसने अपना सब कुछ दे दिया क्या, बेवजा की फॉतु बातें कर रही हो, लगता है बातों से बात नह पर दिया था न, अभी तक खाली पड़ा है, कॉल कर लेना, ओके, एई सिधू, क्या हुआ है तुम्हें, कुछ भी नहीं, कुछ तो चुपा रहे हो, सच सच बताओ, I love you, तुमसे ये बात सुने के लिए मैंने कितने दिन इंतजार किया है, I love you, अगर इनकी जगे मैं और सि प्रपोस करने का काम बहुत ही मुश्किल होता है, मुश्किल है कहकर प्रपोस नहीं करोगे, तो दिल की बात कैसे पता चलेगी, अभी पता चला जी, वाट, क्या पता चला, प्रपोस करने में देरी नहीं करनी चाहिए, पता चल गया न, तो अब देर क्यों कर रहे हो, सुन मुझसे नहीं हो रहा है मैं रात को अच्छे से प्रैक्टिस करके सुभा बता दूँगा ओ गौड अगर सुभे नहीं कहा ना तो अब धमकी दोगी तो बिना बोले कैसे रह सकता हूं मैडम बोलूँगा प्लीज प्लीज और तों से मुझे नफरत थी लेकिन पहली बार मुझे प्यार हो गया इतने सालों से मैंने प्रार्थना नहीं की इसलिए मुझे सजा मत देना मेरा प्यार सफल हो जाए इसलिए आप भी मुझे आशिर्वत देदा इन्हें क्या हो गया दादी यह आज प्यार के लिए कैसे प्रासना कर रहे है इंकोड़ेड बाइबादा एच्टी डाट काम हासीनी कल शाम को मैंने कहा था ना कि तुमसे कुछ कहना है कहो तुम पीछे मत मुना क्योंकि तुम्हारी आँखों में देखोंगा तो जो कहना चाता हूं वो कहना ही पाऊंगा मैंने कभी भी किसी लड़की से प्यार नहीं किया और किसी को भी पसंद नहीं किया और मेरे विचार लड़कियों के प्रति कभी अच्छे नहीं थे ऐसे में पहली बार मेरी दुनिया में एक लड़की आ गई वो तुमी हो तुमारे साथ मिलकर घूमना मिलकर हसना इस वज़े से मुझे में नहीं फीलिंग्स पैदा हुई है इतना ही नहीं फर्स टाइम पब में आपका किस उस पल में ही मुझे आपसे प्यार हो गया मैडम पब में जो किस किया उसकी वज़े से प्यार हुआ या फिर थियेटर में जो किस किया था उसकी वज़े से थियेटर का किस वो सब तो मैंने नहीं किया था मेरे कुछ कहे बिना ही किस वाली बात सच नहीं है ये कहने पर ही मैं समझ गई थी वो कितना सच है यही वज़े है कि मैं किसी मर्ट पर भरोसा नहीं करती गुरु जी गुरुजी हासी निपन भी बार मेरी बात सुन लो अब तुम्हारे कहने के लिए या मेरे सुनने के लिए कुछ भी नहीं बचा है अ्पर असजीन फिले पेले से जानता हूँ अब हासीन को भी पता चल गया है तुझे क्या लगता है कि आखों चश्मा लगाने से लोग तुझे शरीफ समझेंगे अपने कहाने किसी और को जाके बता मुझे रहे चल भाग मुझे समझने की कोशिश करो प्लीज आसे नहीं प्लीज अरे सिदू अरे सिदू काला इसे काल से कम मेरी बात तो सुनी है सिदू क्या हुआ सिदू तेरे जैसे थर्ड ग्रेड लोग गेट के बाहर ही होने चाहिए जिने अपनी आवकात याद नहीं रहती हम तुझे सिर्फ आफिस से बाहर नहीं निकाल रहे है बलकि तेरी बॉस की लाइफ से भी गेट आउट दे जाओ इसे चलो गेट बैक तो आट गुरु जी मेरे हाथों मुझे ही मरवा दिया आ रहाओ मैं इस तरह शुरू हुई ये प्रेम कहानी खत्म हो जाएगी या एक नया मोड लेगी ये तो सिर्फ गुरु जी ही बता सकते हैं मेरी जिन्दगी में हलचल मचा कर यहाँ पर शांती से तपस्या कर रहे हो मैंने कहा था ना एक दिन तु मेरे पास वापस आएगा प्रेम का एसास होने के बाद समझ में आया स्त्री की एहमियत गुरुजी कृपा करके इस श्राप को हटा दीजिए गुरुजी तुम दोनों के मन में एक दूसरे के लिए प्रेम दिख रहा है मुझे पर एक दूसरे का हैंकार बीच में दिख रहा है मैं अपने श्राप को हटा सकता हूँ पर तुम्हारे अंदर के प्यार को प्यार अब कैसा प्यार गुरुजी वो कपका खत्म हो गया है वो मुझसे प्यार करती है इस बात की उम्मीद भी चली गई अब से मेरी लाइफ में ये प्यार शादी नाम के अक्षरों के लिए जगे ही नहीं बची गुरुजी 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 मैं ऐसी रह जाओंगा गुरुजी मैं मेरी तरह ही रहूंगा मुझे लड़कियां प्यार शादी ये सक कुछ भी नहीं चाहिए गुरुजी मैं हमेशा लड़कियों से नफरत करता रहूंगा श्राप अटाईये वरना मैं इसमें कूटके मर जाओंगा देखो बेटा तुम्हें लड़कियों को समझने के लिए मैंने श्राप दिया था ना कि अपनी जिंदगी को बरबात करने के लिए अब तुझे मैं श्राप से मुक्त करता हूँ पिटा आज मैं अमरनात की आत्रा पर जा रहा हूँ चालिस दिनों के बाद मैं तुम्हें फिर मिलूँगा शुभम भवत हूँ ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं बापरे ये गुरुजी मुझे वापस मुसीबत में तो नहीं डाल रहे है गुरुजी मेरी एक इच्छा है जिन्देगे में फिर कभी आपसे मिलने की जुरूत ना पड़े अगर हो सके तो फिर से मुझे वही शुराप एक बार दे दीजिए ठीक है बेका तथास तू सिद्धू तू कब आया बिटा ये सब क्या है बोलो मा अरे सिद्धू तेरे लिए ना बहुत अच्छा निष्टा आया है ये देख फोटो देखो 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 दूबरा लड़किया और शादी के बारे में बात करोगी तुम्हें माप रहे जाओ यहां से चलिए माजी च अब सुभा होने पर यह औरतों को टॉर्चर मेरे पास नहीं रहेगा गुरुजी आपको आपकी माया मुझे अपसे नहीं चाहिए अपसे पास आपकी माजी उंपसे चलिए मेंने वहां से चलिए नहीं थेक्पश्यूश्यूश्यूश्श्यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यूSoft यह क्या मैं कहाँ हूं यह कोई नहीं जगह लग रही है कहीं मैं रात को किसी स्टार होटेल में आ गया क्या? देखने पर ये होटेल की तरह नहीं लग रहा है कहा हूं मैं क्या है ये कोई मुझे पैचान भी नहीं रहा है ये तो रामु की तरह लग रहा है ये तो रामु ही है जूस लीचे मेम साब क्या मेम साब अब बार्वान, अब ये कोंजी नहीं मुसी बदे के बगवान, मैं हासनी की बॉड़ी में कैसे आ गया, यहाँ पर इसकी बॉड़ी में हो, तो वहाँ मेरी बॉड़ी में कौन है, गुरुजी पिर से मुझे मुझे मुसीमत में डाल दिया, इस मुवी इस इंकोड़े बाबाहट.com I can't see anything, these are not my specs, where the hell am I? कहीं मुझे किसी नहीं का लिया, कहाँ मुझे किसी नहीं का लिया, कहाँ मुझे का लिय। कहाँ मुझे का लिय। Okay, okay let me check. Oh my god! इसका मोबाई पता नहीं कहां पर है यह रहा मेरा ही नंबर डाइल करना पड़ेगा ना यह भगवान सिंथू सिंथू माडम सिंथू वाट ताहल यू दिट टू मी तुम्हारी आत्मा मुझ में और मेरी आत्मा तुम में यह क्या कोई ब्लैक मैजिक है यह बताओ ना मैंने कुछ किया और ना ही करवाया वो हुआ यू की आइम गई टो किल यू राइट नाओ यू बेटर टेल मी दर टूथ यू बलड़ी देखी माडम अगर फोन पर बताओंगा तो आप समझेंगी नहीं तो फिर अभी इधर आओ अर्जेंटली नहीं नहीं अगर मैं वहाँ आया या आप यहाँ ही तो प्रॉब्लम हो जाएगी एक काम करते हैं आफिस में मिलते हैं क्या हमारे आफिस में मिलेंगे हम आपके आफिस में मिलते हैं फाइन दस मिनिट मैं आफिस में पहुंचा वरना तुम तुम्हारी खैर नहीं आज माडम और इस तरह इन दोनों के प्यार होने की वजह गुरू जी इनके प्यार के सफल होने की वजह भी बनना चाहते थे इसलिए सिद्धू के शरीर में हासनी और हासनी के शरीर में सिद्धू की आत्माएं बदलती देखते हैं इनकी प्रेम कहानी अब क्या मोड लेती है बॉस आकर अब पतानी कौन सा बखेडा खाड़ा करेंगी सूच के डर लग रहा है ए भगवान एए सिद्धू काहे जारे तुम तुम मना किया थरा ओफिस में आने के लिए चलो क्या थरा तुम्हें क्या करें तुम्हें क्या करें तुम्हें गूरू जी लगता है वो यहां आ गई है आज तुम्मरा सिद्धू यू यह यह व्हें जीक है तुम्हारी बॉड़ी में मेरी बॉड़ी में तुम्हें एस वाट सब मत खरी कुछ जो हुआ है आज बैठे मैं नगाए इसलाट तुम्हीं पर इसला जो आ तो आई वाट प्रस्टेट होगए उनटान नव तेल मीढ ओके, ओके, वैसे ये सब की वज़े वो गुरुजी है गुरुजी, वो दे हैल इस गुरुजी, वो दे हैल आई यू टॉकिंग, बोलो यह क्या, मैंने तो हाफ पी है, फुल पीने जैसा सब कुछ रिवर्स क्यों लग रहा है फिर से इसे अंदर क्यों आने दिया, यह कैसा आदवी है, जानते हुए इसे अंदर आने देंगे, तो हमारी क्या इज़्जत रह जाएगी उस दुबारे में बात कर रही हूँ, आप सरा बाहर वेट करेंगे प्लीज हासनी, तुम्हारे भले के लिए बोल रहा हूँ, ऐसे नाकारों पे भरोसा मत करो पहले आप बाहर जाएंगे जाता हूँ सिद्धू, इस ओफिस में दुबारा तु कैसे आता है, मैं देखता हूँ देखता हूँ आई, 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 बैठिये ओके, अब बोलो, कौन है वो गुरुजी, हमारे सोल बदलने में उनका क्या संबंद है, बताओ ओके, वैसे, मुझे आफिस से बाहर निकाल देने के बाद, मैं बहाँ क्या, तुमने मुझसे प्यार किया था, सच्चा प्यार तो मैंने तुम से किया था, यकिन दिला कर मुझे धोका देने वाले तुम थे, तुम्हे प्यार का मतलब भी पता है मुझे पता है अगर सच में तुम्हें पता होता तो मेरी जिन्दगी से तुम ऐसे खिलते नहीं असल में तुम मेरी जिन्दगी में आये है क्यों सॉरी हासिनी बस 40 दिन रुख जाएगे क्या? 40 दिन? हाँ उसके बाद तुम्हारी बॉड़ी सही नहीं तुम्हारी जिन्दगी से भी हमेशा के लिए चला जाओंगा 40 सेकंड्स भी तुम्हारी बॉड़ी में सहे नहीं पा रही हूँ मुझे पता है पर अब कुछ नहीं हो सकता क्योंकि वो गुरुची अब यहां नहीं है यह हमाले में चले गए है चालज तिन बाद ही लोटेंगे नो, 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 नो पीज, पीज, समझने की बोशिश कीजिए तुम्हारी प्यान करना मेरी गलती थी यह मुझे अभी पता चला यह नहीं पर गीव यू यह पिनिश्ट आसनी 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 गुरुची अरे, क्या रहे सिद्व? अरे, सिद्व? अरे, सिद्व? अरे, सिद्व? क्या हुआ? उस समय तो गेट आउट बोल दिया था तेरे बिना कहीं कंपणी बंद ना हो जाए इसलिए तेरा पैर पेर्टर कर लिया ही क्या? और यो टंग, बास के बारे में ऐसी बुरी बाते मत बोलो ओ, जरा इसकी बाते सुन वैसे ये बता, अंदर मेडम के साथ मीटिंग हो रही थी अब तुम दोनों के फाइटिंग चल रही थी शट आप, यो सिलिग आइज भाईयो, ये चेंज हो गया है वापस जॉब जॉइन करने के बाद, ये तो बॉस के गुंगाने लगा है सिदू, वो नए प्रोजेक्ट उसके रिपोर्ट कहाँ पर है नए प्रोजेक्ट अरे, तुने उस दिन किया तो था, यार आप, ऐसे किसे भूल दे देना वापस, देना ओते टेबल करोगी बताओ ना चल्दी बाद, आपाइल देना यार, क्या कर रहा है तू क्या हो यार, कहां जा रहा है तू ए सिदू, ए सिदू तुम यहां क्या कर रहे हो सिदू, चलो, यार जाओ पर लिए अरे भाई सुनना, बॉस को तूने अच्छी तरह से मैनेज कर लिया लाइफ में तुझे फिर से ओफिस में लेंगे मैंने सोचा ही नहीं था पर यार, तूने सीन को इस तरह से गुमाया कि तू अपनी सीट पे फिर से वापस आया तू यार जीनियस है आप जाएए यासे जाएए मेरे पर गुस्सा हो रहा है इस बोटी में और फॉर्टी डेस कैसे रहोंगी सोचकर ही इरिटेट हो रही हूं मैं और इस चीटर को मेरी सिंदगी से जाने वाले उस दिन तक इस बोटी में अज़स करना ही होगा पर सबसे पहले इसका स्टाइल बदलना होगा स्टिंगा है क्लासे लोटी लावत जिंदेगी जासे स्टिंबो अनि धिटे पिल्दा ना तो सटलायं गिल्दा मच्चनी आज़से ना इकद अपकर चूटाले ना एनमी मूँवै ना नीतो फ्रेंशिक्ट्स चैयाले में दलू गेश्टूना एने अच्चस्च पाली नू कत्तोनो गोश्टूना नेक्के रस्पेक्ट्ट्ट्पाली रेटे मारिंदे ना लाइक्टे लोग्दै गोईंदे तेरो गाइंदे नी जाले फ्रीडमे रेटे रेंदे ना लवने फ्रापे रेकिंदे ब्रेक एंचो लिंदे नी बने महां पते Poo collisch, Poo collisch, Poo collisch को ढहिए सुथिग को जाया हम भूग को हमा हम कि अग्र को माइड को सुकत हम अगा तMat!! कि वो लावक schizophrenia ना पद मुदू नीवेले, सागे नरकलू नावेले, करले मूनीवे, करले नावे नी आशुलों दीरे पादूंदा, प्रेमक्नालू चाप्तूंदा, अन्दे इस्थे मांदां नाप्तूंदा करल ना लेकलू सुंगे लादारमी, जिन्दी प्रेमे वांदे लुकारी पे, सेरा दाई जेरा निमाना में 15, 15, life is 15, 15, life is 15, 15 कर दो qाँ औरत्ता ये वे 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 रे कह बादा ये से लोता दोगबा ये वे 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 वं-जाамोबा से कि ऴे बे अ streंड़ वे कर दो भा चुला चुला बाह thankful स्टॉप इस अरे भाई तू आया है मुझे लगा की एनकेजी आ गए अरे नाचोरर नाचो इस अरे जाए जाते बाग फिरू करो और तुम मेरे साथ हो क्या रे सिंदू तो जल्दी आना चाहिए ताना यह ड्रेस क्या है यह डांस क्या है पूरे ओफिस स्टाफ को औरकेस्ट्रा ट्रूप के रूप में बतल दिया है सब लोग पागल हो गए है असल में वह बहुत से यह बात भूल गई है क्या है सिंदू हमारे बॉस को अगर कुछ कहा ना तो आफिस के लोगों को बुरा लगेगा हां सिंदू बॉस को कुछ मत बोल वो बहुत बदल चुकी है सारे रूल्स बदल दिये पूरा फ्रिट रू मंदिर के वो एक देवी है और हम सब उनके भगता है या उदास लग रहा है यह सब ऐसा बरताव क्यों कर रहे हैं इंपर किसी ने ब्लाक मैजिक कर दिया है क्या अचानक सारे इंप्लोईज भग बन गए इसे खड़ा क्यों है यहां पर बैट जा बैट जा अरे बैट जा रहे ओके मैडम बैट जाता हूं तुटसे थोड़ी परसनल प्रॉब्लम शेर करनी थी परसनल मुझसे परसनल बात करेगी आखिरकार मेरा भी दिन आ गया मतलब अच्छी दिन आ गए मेरे वो अभी आपने कहा कि कुछ परसनल बात करनी है ना मेरे से ठीक है ठीक है तुटसे एक बार पूछने है पूछे ना मेडम जो मुझे पता है मैं सब कुछ बताऊंगा जो तुछे पता है सिर्फ उत्ता ही नहीं जो तुछे नहीं पता है वो भी पता करके मुझे बताना होगा ठीक है ना मे दोसा तो कोई और बना ही नहीं सकता है मैडम भैंस की तरह मेरे घरा के ठूसना ही तो तेरा काम है तो फिर कल आते वक्त मा के हातों का बना हुआ चार स्पेशल दोसा लेकर आना ओके? दोसा तो क्या मैडम मैं कुछ भी ला सकता हूँ आपके लिए आप जा सकता है ठीक है जाता हूँ मैडम ये बात सिद्धु को पता नहीं चली चाहिए ठीक है मैडम अरे मेरे भाई कैबिन से निकल के चेमबर में घुसने का तरह टाइम आ गया बॉस ने मुझ से अंदर क्या पूचा तुछको पता है क्या पूचा? तेरी फैमिली की डिटेल्स पूची वो पक्का तेरे प्यार में पागल है अरे मेरे शेर आखिर लड़की को पटा ही लिया तुने चुपा रुस्तो फैमिली डिटेल्स पूचा है तो उसका मतलब प्यार में गिर गई है क्या? अब तेरी मा के हाथ का डोसा लाने को बोला कहा कि किसी को बताना मत तू सुनकर खुश होगा इसलिए तुछको मैंने बताया तुने मुझे बारा क्यूँ? स्टॉप इस नॉंसेंस फिर से अगर लव और रोमेंस कहा तो आइम कोई टो किल यो चुपकर बढ़ाया इंग्लिश बोलने वाला तेरी पैदायश कोई विदेश की नहीं है बात बात पर इंग्लिश ही बोले जा रहा है बढ़ाया सिद्धू वाट इस देस? तुम क्या सोचते हो मेरे बारे में? एसे सब के सामने मेरे कैरेटर को बुरा बना रहे हो आसनी क्या बात कर रही हो आप? आप मैंने क्या कर दिया? क्या कर दिया? मेरी जिन्देगी को डिस्ट अप कर रहे हो वैसे अगर तुम्हें तुम्हारी फैमिली की बारे में पता लगाना है को चल रहा है किसी की insult करने की cheap mentality नहीं है मेरी वो तो देखी रहा है वैसे भी मेरे घर में खाना order करोगे तो आदे घंटे में टेबल पर आई जाएगा इस तरह breakfast और lunch के लिए भी क्यों मांग रहे हो ओरर किये हुए में ऑदे में मा से खाने में मां का प्यार नहीं होगा ना खाने में भी प्यार होथा पgens mij all a сразу अउस से लिए होदा है वो आपकी समझ में नहीं आएगा इंक हुए तुम्हें तकलीव को कैसे समझना चाहिए तुम्हें मेरे कंट्रोल में कैसे रखना चाहिए मुझे अच्छी तरह से पता है देखो मैं क्या करती है हां से नहीं मेरे क्यारक्टर को कैसे बुरा बनाने के सूच रहे हैं अरे पकड़ो इसे हलो मुझे जल से जल शादी करनी है लड़की ढूंडो लड़की ढूंडो शादी करेगा क्या सुनिए इस बार मैं ऐसा रिष्टा लाया हूं कि आप सब की आत्वा प्रसन्न हो जाएगी जल्दी दिखाएए ना दिखाता हूं दिखाता हूं ये देखिये अरे देख तो कितनी सुंदर है बिटा हो कर दो नो ये देखिये अरे हां कर देख कितनी सुख्सूरत है देखो ना मुझे पसंद नहीं आई तो फिर ये देख ले देख ले लक्षमी जैसी लड़की है देख ले देखो ना चाहो तो आप अपने लिए देख लो शादी मुझे करनी है क्या बाकी की फोटोस दिखाईए जल्दी से रखिए नहीं यहां पे यह देख लड़की को शादी के लिए हां कैसे बोल दिया अब ये तुनिस की शकल देखी है अब ये मेरी नजरों से देख या और तेरी निजर पे तो पथर पड़ गये तुनिस की तरह ही भारी भारी हो नाशना या गाना कुछ आता है तुमें इसमें कोई शक नहीं मेरी बहन बहुत अच्छा गाती है कौन सा गाना गाती हो बिटा सोने से पहले पता था मुझे यूसे आपको मेरी बहन तो पसंद आ गए ना किया बोल रहा है अरी पसंद आई इसलिए तो इतनी दूर आ या इसे देखने के लिए इसलिये जल्दी से रिंटोल मंत्रों बर्ड़ नाज़ना मत भी रहेंगे यह क्या है बेठा पूरा परिवार ब्रेक डांस करके धार्ती को हिला रहा है चुप रही है पापा जोर से मत बुली है हमारे परिवार की एक छोटी सी कमजोरी है म्यूजिक सुनते ही हम आटोमेटिकली नाचने लगते हैं गलत मचलते हैं तो हम सब मूरत की बात कर लें मस एक मेंटो की मुझे इनसे कच परसनल बात करनी है अब देख सुनिये आप जब शर्माती है तब बहुत ही खुशुरा देती है आपको मुझ में क्या पसंद आया आपका वेट एक फूल से भी ज्यादा प्यारी लगती हो मेरे रिष्टे की बात चल रही थी ना इसलिए मैंने कुछ वजन कम किया था वरना पहले में 10 किलो और जादा थी अगर आपको पसंद दे तो 10 किया 20 किलो भारी हो जाओ आप जितना भारी होगी उतना मैं खुश हो जाओगा सच में तो फिर शादी कब करेंगे एक महिने बाद पहले प्यार फिर शादी क्या प्यार है दया मुझे शरम आ रही है प्यार करोगी तो शरम पूरी निकल जाएगी सच्ची तो कल से प्यार करना शुल कर दे कल लेंच पे मिले लेंच मेरी बॉस नहीं मानेगी मैं मानूगी ना तो फिर कल आफिस में आओगी क्या अब हम चले करने की कसम खाई थी जिस परी ने उसे राजी कर लिया एक पर उसे बिलना है भाई मेरी एंजल मतलब तुम्हारी होने वाली बिल्कुल अरे भाई यह तो बहुत बड़ा शाक है यार तू अपनी स्कूटर से इतना बड़ा ट्रक कैसे खिचेगा यार अगर सोचोगे खीच नहीं पाओगे तो सब बोजन दार है लेकिन खीच लूँगा ऐसा सोचो तो सब पुछ लाइठ है कम ओन राविंग हलो मेडम है विट लीजिये कॉंगराइचुलेशन्स कॉंगराइट्स क्यों बोल रहा हूं यही सोच रही हो ना अगर किसी की शादी फिक्स हो जाए तो कॉंगरेट्स ही कहते है न मतलब मेरी शादी मेरी परमिशन के बिना डिसिजिन लेने माली आप कौन होती है मुझे शादी के नाम से ही नफ्रत है और तुमने मेरी शादी दे कर दी लड़की को देखेंगे क्या फोटो भी लाया हो क्या लड़की ही ले आया हो हे गाजी रिवेंच इतने भारी साइज में प्लाइन करोगी ये मैंने नहीं सोचा था हासीनी मैं तो मरा सिद्धू बाइद वे गचलक्षमी माई फियांसे सिद्धू पता नहीं क्यूं मुझे लगता है कि ये लड़की तुम्हारे लायक नहीं है वो हम दोनों देख लेंगे मेरा जानू मुझे लंच पे लेके जाने वाला है उसके लिए पहले परमिशन दे दू बस अगर आप कुछ गलत नहीं समझोगी तो मैं यू जाके आधे घंटे में आ जाऊंगा ओके आधे घंटे में आ जाना देखिए प्यार के अक्षर लिखने में फिर उसे पढ़ने में फिर परिक्षा देने में वक्त तो लगता है न अगर लेट हुआ तो इनसे कुछ कहना नहीं ये मेरी रिक्वेस्ट नहीं ओडर है चलिए न जानू देखा ये 40 डेज मेरी बॉड़ी में होकर कोई भी फाइदा उठाने पर और कोई भी लिमिट क्रॉस करने पर हमारा ये रिष्टा शादी तक पहुँच जाएगा उतना ही नहीं फिर्स नाइट भी 40 डेज के बाद वो भी तुमारे साथ ही भगवान के लिए सामत करो आप जो कहेगी मैं करूँगा आता हूँ आदे घंडे मैं बाई हे हांसूम कहां से आ रहे हो पपसी या पार्क से मेरे साथ अफेर है इसके बावजूद भी तुमारी बॉस ने तुम्हें आफिस में रखा इसका मतलब तुम्हारा लव काफी स्ट्रॉंग है तुम्हारा लव कितना भी स्ट्रॉंग हो उसे कैसे वीक करना है और तुम्हें कैसे लॉक करना है साशा को अची तरब पता है इससे अपनी बॉस को छोड़ दो वरना स्टॉप यो बुल्शट सित्व तुम्हें जो ओफ़र दिया तो वो अभी तक खुला पड़ा है यू कैन कॉल में आनी ग्लाइम ओके है मिनू तुम ऐसे रो क्यों रही हो क्या करोगे आप पता करके जा कर फिर से अंगुंडों के पैर पकड़ोगे है न उस दिन आपने उनका कॉलर पकड़ा होता है तो आज ये सब नहीं होता बैठ जाओ गाडी पे जस्ट गट अन दो बाइक और शो में आज बावा जड़ा देख चुकरे ने तो स्टाइल बदन ली आरे मेरी सिस्टर को किसने चुआ मैंने चुआ बे अरे उसने नहीं बे मैंने चुआ है मैंने बे इस पार मेरी बेहन को छेड़ेगा तो मार के टाइम वेस्ट नहीं करूंगा मार डालूंगा किसी को मारने से पहले उसका बैक्ग्राउंड चेक करना चाहिए कोई भी भाई अपनी बहन को टच करने वाले के बैक्ग्राउंड के बारे में नहीं सोचता लड़की को टच भी करेंगे मूड हुआ तो चुम्मा भी लेंगे ज्यादा अमन हुआ तो कहीं और ले जाएंगे उसे क्या कर लेगा तू हमारा बॉल अरे भाई क्या हुआ ठीक हो ना भाई अरे क्या बोल रहे हो बैए उस तरह मत बोल इस कार में आके बोल अरे भाई उसने आपको पूलित्रे से मारा हो उसने मुझे मारा तो तुम खड़े हो के तमाशा देख रहे हो के बेवकूप जाके मारा उसको हुआँ चले शेलो पके मारब टेलो याज है फटबौल में मारते हैना ? बिलकुल वैसे भी इसको भी माराու एक मर्द की बॉड़ी में गयों कि दस मर्दों को मारने में जो मसा है सौ सानबैक्स को मारने पर भी नहीं मिलेगा चल दिखा जे अब बार अब मोटो जयकेट लाओ इलो जयो आपके ज़ए बाई अवास निया रही हुले है इंडिकल पुलिस में आगई क्यों रहे कॉलोनी में दादागीरी कर रहा है चाल पोली स्टेशन हां कलत चके के हाथ लगा दिया भे तुने तू तो गया गूर क्या रहा है भे क्यों रहे है एड कॉंस्टेबल को मारेगा तू बहुत अकड है तेरे में मैं उतारूंगा सारी अकड उतारूंगा तेरी कली मैंने दान निकलवाए थे सर तू रुक यार रुक सर इसमें मेरे बहिया की कोई गलती नहीं है बहुत दिनों से वो लोग मुझे छेड रहे थे और गंदे कमेंट्स पास कर रहे थे आपने कंप्लेंट्स की पुलीस में डा क्यों आई मुझे बुलते हैं मैं आई जाता मैडव मैं घॉद्ध जी की को और बहुत करीब है यहार को इसर को चोड़ो यार मैडमまた metholar को बहुत और लगा न सर से बोलो ना sorry बोल ए एक बार उसके लिए मैं sorry कहती हूँ आप क्यो sorry बोल रही है मैं constable को मना लूँगा मैडम रहने दीजिए Sir अरे तुम रुको यार पड़े लोगों से पंगलो के तो नौकरी चली जाएगी मैडम आप जाएए ना जाएए ना Thanks माडम ए रो मत मीनो मैं हूँ ना ओके चलो Thank you मेरी बहन को बचाने के लिए इतना रिस्क किया उसके लिए thank you so much ओके पर फोन पे क्या कहा था मैंने लॉयर को भेजने के लिए कहा तो डिरेक्ट पुलिस स्टेशन में आ जाओगे एनके की बेटी पुलिस स्टेशन में आई है पता चला तो मीडिया क्या लिखेगी जानते हो Come on Sorry माडम मेरी बहन के साथ पता नहीं क्या हुआ इस इटेंशन में यहां आ गया ओके फिर से ऐसा मत करना चलो मेनो माची यह अभी तक नहीं आई बहुत देर हो गई है पहले कभी इतना लेट नहीं आई कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था इसे अरे आ रही होगी किसी फ्रेंड के घर चली गई होगी क्या पता सावित्री फिक्र मत करो देखो वो लग आ गए आ गए क्या कहा गई थी तुम तुमहारी मात कितने चिंता कर रही थी कहा गई थी कम से कम एक फोन तो करना चाहिए था अरे तुझे पता है मुझे कितनी फिक्र हो रही थी क्या रही क्या हुआ कुछ नहीं मा दिखा ये चोट कैसी बेट बैट बैट मा यह खाओ कैसे हुआ क्या हुआ बता ना रुक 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 क्या है वहाँ ऐसे बुद्ध की तरह क्या खड़ी है कुछ तो बता क्या हुआ दादी वो मैं जब कॉलेज से आ रही थी मेनो तुम अंदर जाओ प्लीज तुम्हारे शरीर पे कितना घाओ लगा है कुछ नहीं हुआ है छोटा से खाओ है गादी मा दिका तो कितना कितना खून बह रहा है अरे भगवार मा तो मैंसे रो क्यों रही हो क्या हुआ क्या हुआ तेरे साथ बिटा अरे मुझे बताना क्या हुआ ये चोट कैसे लगी तुझे मा फिक्र मत करो मा कुछ नहीं हुआ है मुझे तुमा मेशा जगडे से दूर रहते थे तेरे आजकल इतना बदल के से गए हुआ नमस्ते दादी जी कौन हो तुम बेटी सीधे स्वर्ख से आई हुई महालक्षमी जैसी लग रही हो कहीं आओ जाना था गल्ती से यहां आ गई क्या दादी जी सिध्धू है क्या सिध्धू कौन है बेटा अरे दादी लगता है मुझे जैकवार से उतरते वे देखकर इनका दिमाग खराब हो गया है आपका पोता सिद्धु दादी हाँ, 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 यहाँ आ गया मेरा ही पोता है, मेरा ही पता है अप, अंदर आप, आजाओ, आजाओ यो पानी बियो बेटी थांक्यू आटी हमारे पोते के लिए तो इतनी दूर आई हो मतलब की सिद्धु तुम्हें बहुत जादा पसंद है कितना भी पसंद हो, उससे क्या फाइद है दादी उसकी शानी तो फिक्स हो गई है अरे होने तो फिक्स, तुम हाँ तो बोलो लड़की बहुत तेज मिली है आप यहाँ क्या बात कर रहा है तेरी बॉस तुझे ढूंटे हुए यहाँ आई है मतलब यह तुझे कितना पसंद करती होगी रहना दीजी न दा दीजी लो देटी दोसा खाओ मा कंगे कहाँ पर है हमारे घर पर भी सेम प्लेस आप यहाँ कैसी है है हाई मीनू मैं अभी आती है सिद्धु को उसकी मा के हाथ कर दोसा बहुत पसंद है पता नहीं आजकल क्यों पीजा बर्गर फ्राइज यह सब खाके खुद को बरबाद कर रहा है उन्हें ओफिस के लिए ले दो रहा है आईए चलते है अरे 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 अ अले अरे अच्छे सब खाने तो दे बाहर जागे खाने दो अरे इसका क्या करे समझ नहीं आता क्या कर रहा है क्या कहा तुम मुझे पसंद हो तुम्हारे लिए हमेशा मेरी एकी फीलिंग है I hate you इस और लाव यू मेरी पर्मिशन के बिना मेरी घर पर आते हो यह ठेक नहीं है देखा जाए तो यह मेरा घर है ओके फाइन गो टू हेल एई मेरी बात तो सुनो बात उना है प्लाओ झाल प्लाओ ढात ही एप आर प्लाओ फ्लाओ इसने एक उल्ड़ प्लाओ इसने तवसे घ्लाओ तूले तूले, अडुगे तूले, आकासंलो येगिरी दूगेदे तिल्ले तिल्ले, मुवणना तिल्ले, आनंदनलो तनुवे हूगेदे तुलिसारे तुलिसे आनंदमे, ओ पापल्ले मनसेमो आणिंदे अलुपिल्लाले दे, मदि परुगु लगे अनिन्ना मन्नलले, इरकमुले रेटो, तेवे माकन्नुल्लो निन्दी हरी तिल्लागे दे, चीरमा दे, कदा बुल्लो खेडा लई तोंगे तुले तुले, अर्बे तुले, आगा संलो यहीं तोंगे दिल्ले, दिल्ले, नोपना दिल्ले, आनंदम्लो खनु वे उगे ते दुन्ता दीपाईये, नीजे थी सशेले, मारिंदे, गुन्दे कदे, ओपाना चल्लाले रापाईने तुले तुले, अर्बे तुले, अर्बे तुले, आगा संलो यहीं तोंगे तुले, तुले, नोपना दिल्ले, आनंदम्लो खनु वे उगे आप रोज रोज इतनी मैनत क्यों करती है, माडम? मुझे सिखा देंगी, तो मैं साइन खुद ही कर लोगा ओ, रैक्टिंग बन करो, वरना यह पैन तुम्हारे अंदर खुशा दूँगी अगर ऐसा करना होगा, तो तुम्हें खुद के अंदर ही घुसना पड़ेगा बस उसी एक अडवांटेज से तुम बजगए हो करुजी, बहुत अच्छा गिफ दिया है आपने आप मुझे पसंद नहीं करती, फिर भी सुबह उठते ही आपको मेरा चैरा देखना पड़ता है मुझे फ्रेश करवाना पड़ता है, ब्रेक्फेस करवाना पड़ता है, ओफिस में मेरा सारा काम रुको रुको, और कितने दिन चलेगा यह सबना टक? हासनी, यह चेक इसको 24 घंटे तुमारे चेमबर में क्या काम रहता? तुम्हें क्या काम है? बात क्या है? क्या चाहिए? इस चेक पे साइन चाहिए फाइव लेक्स? हाँ हाँ, फाइव लेक्स थोड़ा इंकजार करो, बाद में साइन करके भीज़वा देती हूँ मुझे अभी चाहिए उन्होंने कहा ना, बाद में भीज़वा देंगे ओए, तु मुव बन कर तुम साइन करो अभी पॉसिबिल नहीं है, I'm busy now बहुत busy हो है, इसके साथ time pass में busy हो ना अभी चाहिए, यह दो कोड़ी का आद में मुझे गेट आउट बोड़ा हो, तुम खामोश हो नहीं, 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 तुस्ते नहीं हम दोनों को जिसने पैदा किया, उससे बात करूँगा मैं सिर्फ पास लग नहीं, जादाद में अपने हिस्से की मान करूँगा मैं, ओके, तुझे देखता हूँ यह सब क्या है, आपने उससे get out क्यों कह दिया, ओ गोड़, अब घर जाकर तुम्हारे बेदा जी से पता नहीं कितना सख़णा करेगा डादी, मैंने कुछ बनाया है, यह देखे, गुलाब जामण भार में गया तेरा गुलाब जामण, यह क्या कर रहे हो, तुम बच्ची पर घुस्सा कर रहे हो, चक लेते तो क्या हो जाता है हाँ, हाथ फहला के भीख मांग लूँ, पहले ही तुमारी बेटी के सामने भीख मांग रहा हूँ, अब अपनी बेटी से भीख मांगू, छोटे से चेक पर सायन करने के लिए उसके चेम्बर में चक्र काटने पढ़ते हैं मुझे, मुझे नहीं चाहिए, मुझे मेरा हिस्सा तो मैं हाँ से चला जाओंगा इन से पूछो, जब तक हम बहार नहीं जाएंगे न हमारी हमियत पता नहीं चले ऐसी बाते मत कीजिए, साहब का आपके अलावा भला कौन है हेलो, मेरे अलावा उनका हर कोई है, तू चुप रहे उस लफंगे के साथ घूमते समय घर की इज़त याद नहीं आती है तुम्हें बस बहुत हुआ, मैंने तुम लोगों को लाड़ प्यार से पाल कर गलती की मेरे जिंदा रहते जादा नहीं बटेगा तो फिर मर जाओ अतने पिदाजी के बारे में कोई ऐसी अनाफशराब बाते कहता है क्या शरम नहीं आती तुम्हें शरम की बात तुम तो मती करो, अच्छा नहीं लगता तुम्हारे मूँसे इस घर में आना ही मेरी सबसे बड़ी गलती थी सब के सब मर जाओ कहीं जाकर सुनिये, तुआ जाचल, मेरे बात तो सुनिये, रुकिये भी आ रहे है जाड़ी, जाड़ी दर्माशा खोलिए जाड़ी ओपन दे जो, जाड़ी फ्रीज जाड़ी क्या खरे ज़र दो मुझे अगर मेरे मरने से तुम दोनों खुश रह सकते हो तो ठीक है Let me die बेटी, let me die मौट से किसी समस्य का हल नहीं निकलता डारी एक नहीं समस्या create हो जाती है यहाँ पर समस्या मेरी जिन्दगी ही है जिसके खत्म होने पर ही समस्या का समाधान होगा देखिए डारी, सोच के लिए गए डिसिजिन चैनल सभी कभी गलत हो जाए, पर जल्दबासी में लिए गए डिसिजिन हमेशा गलत होते हैं, भाया को बदले की सिम्मेदारी मेरी है, कुछ पर भरोसा कीजिए, उची डारी कीजिए, घूर क्या रहा है, खाएगा तू, अच् अब तक गया क्यों नहीं, अल्रेडी ओंदा वे हूँ यार, हाँ, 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 ह साथ रुपए किलो हाँ साथ रुपए किलो अबहे दोए बिना खाताई क्यों है तू बेवदे में बीमारी मोल लेता है लेकिन तू तू ते मेरी बात मानेगाने आईए सर आईए क्या हुआ राओजे सब आपकी राह देख रहे हैं सर कॉंग्रेट सर क्या हुआ यह सब क्योंग्रेट सर आप हमारी कंपरिंगे नए CEO पॉइंट हुए है मैं और CEO किस ने कहा हासिनी जी ने कहा वो अंदर नहीं है हासिनी ने इंपॉसिबल जर आटि भाया क्या हुआ भाया यहां खड़े-खड़े क्या देख रहे है भाया हाँ भाया आए न बैठिये नहीं हासिनी बैठिये न भाया आज से इस कंपनी के हैड आप ही है एक नट तुमने मुझे भाया बुलाया हाँ भाया इस जनम में तुम भाया कहोगी सोचा भी नहीं था सौरी भाया मेरे आटिटूट की वज़े से आप बहुत परिशान हुए हैं न नहीं हसनी मैंने ही अपनी गलत आदोतों से तुम सब को दुख पहुचाया है आप अगर बदलेंगे तुर सबसे पहले खुश होने वाले इंसान जारी होंगे हाँ पापा को एक पिता की तरह इज़त जिन्दगे में कभी नहीं दी मैंने इतने साल तक आपने जो नहीं इज़त दी है CEO के तोर पर इस कंपनी को भी देंगे ना भाया जरूर हासली मुझे लगता था कि तुम मुझे नफरत करती हो लेकिन इतना प्यार करती हो मुझे आज पता चला मैं इतने दिनों से आपसे नफरत करती थी उसकी वज़े आपकी आदिते थी आप बिलकुल नहीं भाया इस कंपनी का CEO बनने लायक मैं नहीं हो तुम ही ठीक हो लगता है सिस्टर सेंटिमेंट्स ने बहुत ही अच्छा काम किया है उतना ही नहीं कोई भी भाई अगर बहन ने प्यार से मांगा तो जान भी देदेगा चलता हूँ है थांक यू भाईया इसके अंदर बदलाव देख रहा हूँ तो हमारे इनके जी की अच्छे दिन आ गए लगता है शुक्र है भगवान का हे भगवान मैं एक महिने के बाद अपनी कार निकाल रहा हूँ तायर को कुछ ना हो, सत को कुछ ना हो बचा ले दा भगवान जा बे एक ये है, कभी टाइम पर नहीं आती अरे आवना, क्या कर्रें यो वान्दार माजी माजी, सावित्री अरे, ये ऐसे कैसे किल गई अरे, क्या हुआ इसे एक ज़रा चल्दी हाँ, हॉस्पिटल लेगे जा इसको बेटा चल, जल्दी कर, उठा इसे इसे कुछ नहीं होना चाहिए सिद्दू इसका ध्यान रखना माजी, सिद्दू, सिद्दू, अरे, मैरी कार अरे, अरे, हमारी कार अरे, तुझे रामिक ने आदी अरे, अरे, रुख जा, अरे, सुर, रुख जा मा, मा, कुछ नहीं होगा मैं हाउस्पिटल ले जा रहा हूँ तुम्हें हलो, हाँ, हाँ, सिद्दू मा का हुस्पिटल ले जा रहा हूँ, सिद्दू हार्ड अटेक निरूपू, ने दम्मा, ना प्राणू, नुवम्मा नुवुण्टे, चलम्मा, नी देगा, जन्मा नुले, नी लोटु, नाकु, तीर्चे, वार्यवरे डूगानी, दूरमे, त्यागे, ना उपिरे नोकल्ले, नी रैये नी वल्लो, उदार्चे मैं भाण। मैं भाण। मैं भाण। कर दो कर दो कनुपा पने पुडएना वदिले ना रप्पईना ना तप्पे ये मुन्दो वो कसर जबुतावा ये सिक्षे वेस्तावो निलु चुन्ता नी यदुटा मौलनने विळम्मा लोकानने चुडम्मा नी रूबूने लुम्मा ना प्राणू नुवम्मा नुबूने चुरम्मा नी देगा जन्मा अहो बिटा देखो मेरी बहु को क्या हो गया अब कैसी है ये अगर इसे कुछ हो गया तो हम सब अनात हो जाएंगे नाधिंग टू वारी करिक्टरा आम पे उन्हें लेकर आये अगर पांच मिनिट भी लीट हो जाता तो उनके बचने की चांस इस नहीं होते आप बहुत लखी है अगर ठीक है रफा शुक्रिया वो तो वक्त पर सिद्धों घर पर था इसलिए मेरी बहु बच गई उसे तो ड्राइविंग भी नहीं आती कैसे इस कार चला कर यहां लेकर आया भगवान ही जाने हासिनी सिद्धू हासिनी मैं तुम्हें किस तरह थैंक्स कहूं समझ नहीं आ रहा मुझे क्योंकि मेरी मा मेरी जिन्दगी है अगर उन्हें कुछ हो जाता तो मेरी भी जांद चली जाती थैंक्स हासिनी पता ने सिर्फ मेरी मा की सिंदगी नहीं बचाए क्या बच्चों कितरा बोल रहे है तुम्हें मुझे थैंक्स बोलने की जरुरत नहीं है सिद्धू मा तो सब के लिए माहीं होती है मैंने तुम्हारी मा को बचाया ऐसा मुझे नहीं लग रहा है अपनी मा को बचाया है ऐसा लग रहा है वो भावना को थैंक्स कहे कर प्लीज मत मिटाओ यह मेरा फर्ज है इस लोगे इस लोगे सिद्व अरे मा अपने मेरी कार मेरी कार मैसी तु मेरी कार की तो वाट लगा दी तुने क्या किया मेरी कार के साथ तुने तेरी ये हालत में नहीं देख पाऊंगा तुने वर्बाद कर दिया मुझा सिद्वू मेरी किंतिकार का पोस्ट मार्टर कर दिया तुने अरे बाबरे अरे ये क्या कर दिया ऐसे दू ये चलो अंदर चलो ना लाइएप ड़ी को जो树 हेए मैद्यू गॉटी ओ मैद् कर दियू आजाNow कम हार रेली मैं श्पी एवत यज चलो बाइ मैद्टीश औरही ठीक से बह एटा क्याट्च पिताजी दवाई ले लिची क्याट्च डड़ी कल सुपर ठीक 9 बजे मैंने आपके हेल चेक अप के लिए डॉक्टर से अपाट्मेंट लिया मैं वहाँ जरूर जाओंगा ओके मुझे तो ये लिचे दादाजी नहीं पगता है न दादाजी से तो चूट गई सिद्धू आउना लेखे रहे हो पापा सिद्धू सिद्धू अरे रे रे गॉड़ी ब्लेस यू आओ बेठे बेठा आपकी तबीयत के सी मुझे क्या होगा एक दम मस्त हूं अपने परिवार के होते हुए मुझे क्या होगा I am very happy आपको ऐसा देखने पर मुझे बड़ी खुशी हो रही है थैंक यू सिद्धू जरा सुनो तुमसे अकेले में कुछ बात करनी है जरा उपर आओ डैडी हम आभी आते हैं ठीक है विटा अपने जो वीडियो निकाला था उसे हासनी को मैंने ही दिखाया था वो किस तुमने नहीं दिया था तुम्हारी कोई गलती नहीं थी किसी भी तरह तुम दोनों को अलग करना चाता था इसलिए ऐसा किया I am extremely sorry अर्वी जाकर मैं हासनी को सब कुछ बता देता हूँ अरुकी अगर आपने उसे ये बात बता थी तो उसके लिए मैं अच्छा बन जाओगा पर आप उसकी नजरों में बुरे बन जाओगे वो मुझे पसंद नहीं होगा इसलिए ये बात आप किसी को भी मत बताना ओके मैंने हमेशा तुम्हें गलत समझा सिद्धू बेवज़ा में आफिस में मैंने तुम्हारे उपर हाथ उठाया था मुझे माफ कर देना इस ओके ये बात अब यहीं पर भूल जाते हैं मैं मेरे मन में कुछ भी नहीं रखूँगा और आप भी मत रखना ओके बट I have to go क्या हुआ यहां पर क्यों रोग दिया हे हैंसन क्या पात है स्टाल काफी बदल दिया है अपना मेरे लिए एक बात कहूं तुमसे तुम्हे किस करने से पहले मुझे हमेशा तुम पर हुस्सा आता था लेकिन जब से किस किया है न वो उस सब प्यार में बदल चुका है अब भी नहीं समझे लगता है एक और किस करना ही पड़ेगा और एक बार अगर सिद्धु के पास आई तो I am going to kill you Mind it यो धर्मा की बेटी को मारा तुमने तुम्हारी लाइफ में रिस्क बढ़ गया है तैयार रहना फेस करने के लिए सिद्धु मेरी बॉडी में रहकर तुमने मेरी फैमिली को बदलने का सोचा तुम्हारे सच्चे प्यार को मैं आप जाकर समझी हूँ हासनी तुम ऐसे अचाना क्यों चली गई वो वो मैं ठीक है कल चालिसवा दीन है पता है ना तुम्हें अच्छा यह क्या चालिसवा दीन है सुनकर तुम बहुत खुश हो जाओगी मुझे ऐसा लगा था पर क्या हो गया तुम्हें कल ही सबसे पहले हम जाकर गुरी जी से मिलेंगे ओके ओके सिद्धू तुम्हें मन में है वो अभी मुझे बताने का मन कर रहा है तुम्हें पता है मैं भी बात के लिए दिजार कर रही थी मेरी तरह रात बहर प्राक्टिस करके कहूंगा ऐसा मत कहना सिद्धू हाँ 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 कॉण है बहुए कौन है ब欸 ? जिसने हमें किद्डैप कियो ? कहां पर हो zaten ? ये सब क्ला हो रहा है ? जंके का पता नहीं है पर प्लान करके किद्टैप करने वाली जरूर वो धर्मा की बेटी защah ही होगी येस, correct guess किया तुमने तुम्हें किद्डैप मैंने ही करवाया है पहले मैं तुम्हें किड़ डैप करने वाली थी, पर मुझे ही किसी ने किड़ डैप कर लिया, कौन हो तुम लोग? आज मेरी शादी है, मैं तुम बनूंगी, आज मेरी शादी है, मैं दुहन बनूंगी, तुम हो? हाँ, मैं हूँ जानू, तुम्हारी गजनी, मुझसे शादी करोगे ना? क्या? शादी? नो, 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 क्यों क्या हुआ? शौक लगा क्या? मुझे सब पता था, तुम इससे प्यार करती हूँ है ना? रोमांस करना चाहती हूँ, मेरे जानू को मुझसे शीदने की कोशिच कर रही थी इसलिए, तुम्हारी आखों के सामने मैं इनसे शादी करूँगी, तुम देखती रहना? जग जग जीया, क्या बात रही है? प्लीज कर जी, क्या हुआ हुआ हमें तुम्हें बात में बताऊँगा, पहले हमें यहां से एक जगा पर जाना होगा, प्लीज इसे खुलो मुझे मंगन सुतर पहनाऊगी पहनाओंगा कर भी क्या सकता हूँ चलो भाईयों, अपने जीचा को तयार करो मैं मैंनेज करूँगा ना अरे बेहन की जादी है तुम लोग इतने शांग तो चलो मिलके जोड़ी शोड़ी बचा नीरे दुर चूसे पिल्ला, मी एदुरे उंदी नी मनस दोच्च नैला, मी मरसाइंदी नीकोरक सोपिचाला, मर्यन केसुल्दी नाक्कु एंटि कावालो नी दगरूंदे नीक्कु एंटि कावालो अधि ना दगरूंदे नीक्कु एंटि कावालो अधि ना दगरूंदे येडू गंटलक्की नेनू स्टार्ट आओथा येनिमी दिन्टिकी निन्नो रीचाओथा गोंबे दिन्टिकी नीतो चेस करता बादि गंटलक्की इनकलाइटों फिक जेस्ता लवफ चेस्ता नेनू लवफ चेस्ता नाई दंगा नेनू लवफ चेस्ता खट खट की किस्ता मतु नी कुए किस्ता है तेले नो छोपिस्ता फितैले आडमनी माटுத்தु तैल्ला पोस्टच करी लावदू सिंगलेशने कोरत्थु लायस्वनीलोगोफस्लोगोफस्लोगश्तोथु पीरे दाका परूलोना, तासे दाका पुबुलोना, रईरे दाका एए बढ़नी पाईना, तोड़े लोका मरे बेट्ट पाईना लफप जेस्ता, निनू लफप जेस्ता, यूटी रोवना स्वी तंदिस्ता लव पचेस्दानी दो लव पचेस्दा पीसें दानी के दो हाई तिर्फिती देल्दा मित होल्ट पए्टेस्दा किस से केस चोब सा तो जोने शात्थेस्दा इसली लोब उचेस्दा लईफ अन्थे छाटे नन्ता मिससे जेसावो मिष्टे कंटा मागा दाच्चावो बोईस्ट्रेंड अंका पुर्पट्टावो ब्रेकवण्टा यो फ्रीडे नापु उत्प गुंदाली हाफिनस नीको शैर्ट्रियाली ही कंडीसं के नूओ के नाण्डे ने लपचे साव नीलो लपचे साव लवचे सा नीलो लफचे साव बोपचे साव सबी सचु जो बिसा, की जो फिसा ह neutrागु सबीको नोँ बिसा थे मुझन ऊ सका सबीको बिसा हुआ नो बाव जई ए, नाओ जई ए लौचे, पिला लौचे, लौचे, ननु लौवेचे, लौचे, लैला लौचे, नाइन नन्दा, ननु लौवेचे diarrhea, bolts, लौचे, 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 लौचे… औरे ट Talalo, औरे वोल फारु पादो नन्दा, ना भाव हम्माएं दिसकोन। पारु पादो नन्दा कहां पे है तुम्हारा गुरुजी वाँ वाँ उस्तर चलो चलो यह क्या हो गया गुरुजी से लेटे हुए क्यों है गुरुजी अब नहीं रहे आज सुभाही वो पर लोक सिधार गए जिंदेगे में फिर से आपसे मिलने की जरूत ना पड़े ऐसा मुझे फिर से आप शिराप दे दीजिए गुरुजी प्लीज ठीक है बेटा तकास तो अगर आप जो कहले है वो सच है तो फिर हमारी समस्या का हल कौन निकालेगा अरे गुरुजी रुको बेटी रुक जाओ हमारे गुरुजी ने सब का कल्यार ही किया है तुम्हारी समस्या का भी हल गुरुजी निकाला ही होगा तुम्हें बस सही समय की प्रधिक्शा करने चाहिए हासनी, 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 मेरी बार तर सुनो, प्लीज, सब तुम्हारे कारणी हुआ है, अब जिन्देगी बेर तुम्हारी बॉड़ी में मैं और मेरी बॉड़ी में तुम हो, चीची, बुच्छे, मुझसे ही नफ्रत हो रही है, आप देखर मत कीजिए, जरूर हमें कोई ने को रास्ता मिल जाएगा, सारे रास्ते बंद होने के बाद, और एक रास्ता खुलेगा, इसके हम उम्मित कैसे करें, बात वो नहीं है, हासनी, मेरी बात तो सुनो, तुमसे मैं बहुत प्यार करता हूँ, हमारे सोल सकर नहीं बदले तो क्या हुआ, हम शादी कर लेंगे, यह न दुरुजी का इस तरह से, पर एक बात बिल्कुल सच है, कि मैं तुम्हें बहुत प्यार करता हूँ, हासनी, तुमने जान पुछके किया हो, या नहीं किया हो, जो होना था, वो तो होई गया, अब कोई भी कुछ नहीं कर सकता, तुम्हारी गलतियों के कारण, मुझे सजा म मिल रहिये, I hate you. आसनी, आसनी,आसनी, आसनी, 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 प्रीस, आसनी, आसनी, I love you, ओनोची, कर दो कर दो कर दो कर दो नुमर से जादी जी खुश रहो खुश रहो सुपा है उपर है थांक यू यही हमारे लड़के को ठीक रहा पे रख सकती है भट तुम्हारा शाप हट गया है तुम्हारी बोडी तुम्हें वापस मिल गई है अब जाकर अपनी डार्लिंग के साथ दुएट गाना गाओ उठो भट उठो कितना अच्छा सपना था सच हुआ होता तो कितना अच्छा होता जो किया वो काफी है अब ओवर रियाक मत करो चली से रही हो जाओ ना मेरे बोडी मुझे वापस मिल गई मेरे बोडी मुझे वापस मिल गई तुम्हारा वेट कर रहे हैं यह किसे हो गाओ जाओ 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 एले बॉड़ी मुझे वापस मिल गई और बागी सारी चुछ अपर जोड़ी अच्छी लगरे अरे सिद्धू तुम बहुत खुश नसीब हो देखा जाए तो तुम्हारी लड़की ही खुश नसीब है हमारे लड़के का नसीब तो बहुत अच्छा है सिद्धू क्या हो गया है अब थाली एक दूसरे को दे दीजिये समझ में नहीं आ रहा है हमारी आत्मा कैसे बदल गई आई डोट नो सिद्धू तल रात को मैं बहुत देर दक रोई हां बहले ही मुझे कितना भी अज़स करना पड़े पर लाइफ लॉंग तुम्हारे साथ ही रहना चाहती हूं सिद्धू आखिर में सच्छा प्यार क्या ह होता है फामिली की एहमियत क्या होती है इन 40 तुनों में तुम्हारी बॉडी में रहकर ही मैंने समझा है और फाइनली सुबह उठते ही मेरी बॉडी में मैं थी गुरू जी आई लाव यू जिस दिन इन दोनों ने एक दूसरे के मन को अच्छी तरह समझ कर मर्द और और औरत का भेद भाव किये बिना जिंदगी भर मिलकर रहने के लिए सोचेंगे उसी दिन इनका शराप अपने आप ही हट जाएगा सर्वे जनाह सुखिनो भवन्तु शुभम कल्यान मस्तु अब एक गलत है यह औरत भूत नहीं होती है देवी होती है हमे जनम देने के लिए वो बहुत दर्थ सहती है हमें प्यार देने के लिए हमारी गलतीयों को सहती है अगर पापा ना हो तो माँ उनकी कमी पूरी करती है पर जहां माँ नहीं होती वहाँ पापा कुछ नहीं कर सकते एक औरत की तरह मर्द कभी प्यार नहीं कर सकता वो अगर इस धर्ती पर पैदा ना होती तो प्यार का मतलब समझ में नहीं आता कोई भी मर्द प्यार करना एक औरत की गोद में ही सीखता है हम किसी के साथ भी खुशी से हस सकते हैं पर दिल खुल के रो सकते हैं उनी की गोद में और किसी के भी नहीं तुझे औरत के बारे में पता ही क्या है बे जब तक औरत बनके पैदा ना हो कोई भी मर्द एक औरत को पूरी तरह से समझ ही नहीं सकता वो हमसे प्यार नहीं करती इसलिए हम उस पर एसिड फेक रहे हैं धहच के लिए उससे बहुत सता रहे हैं अत्याचार करके उन्हें हम मार रहे हैं फिर भी हम पर भरोसा करके हमारे साथ ही जी कर वो हमें जीना सीखाती है हम किसी तरह उनका कर्ज नहीं चुका सकते है कम से कम उसे रिस्पेक्ट तो दे ही सकते है औरत को रिस्पेक्ट देने का मतलब हमें जनम देने वाली मां को रिस्पेक्ट देना होता है So my dear friends आप एक बात याद रखिए औरत को नफरत से जीतने वाला नहीं प्यार से जीतने वाला ही असली मर्द होता है So always give respect to women कार मात्र वेली Thank you Sindhu, thank you Hello, hello इकारे ना दोलता वाले का तोमुडे ना Hey, कोट्ट कोट्ट बट्रवे, कोट्ट कार तोड़ा отрी आउनको आईओ, एको थेको बईयो चारी केंदा मायो, ताला केंदायो गारी से मीले रिदे कानूले रिखỌ ऐके चंटाए मारे, निपो डिरे इन्यों क्लासों लाइफ इंगा है क्लासे इन्यों क्ली लावच्छिंदें इटासे जी तो अने थिट्टे पिल्ला ना तो सट्टिला यंदिल्ला नच्चनी पैसें नंग, इगल दप्पकर चूटले ना एनमेल्मील्म्पैना, नीथो फ्रेंचिक्च्च्चैयाले निंदलो जेश्तुँन ना, एने अच्चस्टबबदी नू कत्तोलो दूस्तुन ना, नेक्के रस्टट्बदी पाली वो थे, लते लोब आग कोईए ले कर दोगी देना लेग ले लोग एक ते लेग दो क्रिवे लिज रखेसे फिफजी ग्रिफसी सापरे मा किक टागीं, बमा मत कानें कि क्या है लो और में, काँ आले न है, आले लो और मा इसाय राह्चा साहski्नै को पीपया में पर्णुन्दा प्रेमकना लोचाटून्दा तंदेस्टे मंदा मुदून्दा कॉन्ना लेकाली सुन्दे लाबारा मिं जिन्दी प्रेमे वंदे लुकारी पो शेरा दाई जे रारी माना में पुटी पुटी रा जिस पुटी पुटी Je interrupt चल्डेक बड़ें एक पालि मालती क पहते है शर्दर स्विय का वहाओ के शुछता पाल्डवा को शुछता पाल कर दो है है कि जूआी ओम कहल innit है कह राँ धरन गहजा लाँ और बाँ काप अलting ने है ने लौगल ね्भाड़ी आप झाते है बती प्रेश्lafा गां पेंता ग्रेश्सल शूगल है फ्टी प्रेश्सल दाँ कि प्रेश्सल ये देल आजह कर दो कर दो कर दो कर दो